Hello everyone, welcome to PYQ series, जहां पर हम सारे के सारे जो PYQ हैं, प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन है वो सॉल्व कर रहे हैं। आप सभी मेरे को जानते ही हैं, मैं हूं Arpit from favourite free learning platform, जहां पे आप सब पढ़ सकते हो physics, chemistry, maths, biology absolutely for free at LearnoHub.com। Next PYQ जो तुम्हारे प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन है वो हम 2018 के देखने वाले हैं। इसके सारे सेट के जो क्वेश्चन थे वो लगभग सेम ही थे, ठीक है। तो या सेट वन टू या कुछ भी कुछ भी एक सेट देख लो, तुम्हारा पूरा का पूरा प्रिपेयर हो जाएगा। 2017 के हमने अच्छे से प्रिपेयर करे थे, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस हो सकते हैं सेम फॉर्मेट में आए, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि साथ साथ पूरे जो चैप्टर के अपन करते जा रहे हैं या फिर पूरा जो तुम PYQ करते जा रहे हो, साथ में एक साइड में लिखते जाना, ठीक है, कि ये वाला आया था, ये वाला इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलो फिर बिना कुछ टाइम वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन से। देखो क्वेश्चन नंबर वन और जो टू तुम्हारे हैं, एक सॉलिड स्टेट से है, ठीक है, एक तुम्हारा दूसरे चैप्टर से है, सरफेस Chemistry से, ठीक है। तो वो तो तुम लोगों को है ही नहीं सिलेबस में, इसलिए अपन जल्दी से जंप करके आ गए कैसे क्वेश्चन नंबर थ्री पे, ठीक है ना। जो नहीं होगा अपन वो वहां पे अभी क्लियर नहीं करेंगे, अगर आगे वाले जो तुम्हारे आगे वाले ईयर्स के लिए पढ़ेंगे तब अपन वहां पे क्लियर करेंगे, ठीक है। तो अभी क्वेश्चन नंबर थ्री पे ध्यान दो, क्या लिखा है, write the coordination number and oxidation state of platinum. Platinum के बारे में बात कर रहा है वो, ठीक है। तो इसको मैं ऐसे लिख लेता हूँ पीटी, ठीक है, पीटी यहाँ पे लिख रहा हूँ ई एन, ये दो बार प्रेजेंट है और ये सी एल टू दो बार प्रेजेंट है। पिछले वाले PYQ में मैंने बताया था कि ई एन तुम्हारा क्या होता है, न्यूट्रल लिगेंड होता है, ठीक है ना, ये मैंने पहले बताया हुआ है। चलो ठीक है, अब यहाँ पे पीटी का निकालना है तो मैं इसको एक्स रख रहा हूं, ये मैं निकाल रहा हूं क्या, oxidation, oxidation number, oxidation state बोल लो या फिर नंबर बोल लो, ठीक है। यहाँ पे स्टेट लिखा है तो मैं स्टेट लिख देता हूँ, ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल रहा हूं मैं प्लेटिनियम का, ठीक है। ये एक्स रख दिया मैंने, प्लस, ठीक है, इसका कितना होता है टू इंटू न्यूट्रल लिगेंड, मतलब जीरो लिख देता हूं मैं इसको, ब्रैकेट में मैं उसका ऑक्सीडेशन नंबर लिखूंगा, ठीक है। और प्लस यहाँ पे टू इंटू कितना प्रेजेंट है, माइनस वन इसका नंबर होता है, हम सबको पता है हेलोजन है, माइनस वन में प्रेजेंट होगा, ठीक है। यहाँ पे इज इक्वल टू क्या होगा, जीरो होगा। जीरो क्यों लगाते हैं, क्योंकि देखो कोई भी नंबर प्रेजेंट नहीं है कोऑर्डिनेशन स्पेयर के ऊपर, इसलिए जीरो लगा दिया, ठीक है। क्लियर हो गया। चलो आप इसको सॉल्व करो, प्लस एक्स प्लस यहाँ पे कितना होगा, टू इंटू जीरो ट्वेंटी, है ना, तो लिख देना फिर तुम ट्वेंटी, जीरो प्लस ये हो जाएगा प्लस माइनस माइनस, तो ये हो जाएगा minus two is equal to zero. X की वैल्यू निकालो, एक्स इज इक्वल टू कितना आएगा, टू प्लस टू आएगा, एक्स इज इक्वल टू कितना आएगा, प्लस टू। क्लियर हो गया। यहाँ पे देखो तो ये हो जाएगा माइनस और यहाँ पे जाएगा तो ये हो जाएगा प्लस टू। क्लियर हो गया। तो यहाँ पर oxidation state of platinum is plus two, ठीक है। तो ऐसा लिखोगे oxidation state of platinum is plus two, clear है, इज प्लस टू।
अब देखो उसने बोला है तुम्हारा क्या, एक पूछा है तुमसे कोऑर्डिनेशन नंबर। कोऑर्डिनेशन नंबर वो होता है, ध्यान से सुनना, कोऑर्डिनेशन नंबर वो होता है कि जो सेंट्रल मेटल आयन को, सेंट्रल मेटल आयन से कितने लिगेंड, कितने भी जितने लिगेंड हैं किससे जाके बाइंड हो रहे हैं, ठीक है, नंबर ऑफ लिगेंड जितने भी बाइंड हो रहा है सेंट्रल मेटल से, उसे अपन कोऑर्डिनेशन नंबर बोलते हैं। क्लियर हो गया यहाँ पे, ठीक है। तो अपन देख लेते हैं यहाँ पे, देखो पीटी जो जुड़ा हुआ है पीटी, ठीक है, ये ई एन से जुड़ा है, ये भी एक ई एन से जुड़ा है, यहाँ पे क्लोरीन है, यहाँ पे क्लोरीन है, ठीक है। अब एक चीज ध्यान रखना, जो तुम्हारा ई एन होता है ये क्या होता है तुम्हारा बाइडेंटेड, बाइडेंटेड, ठीक है, क्या होता है तुम्हारा बाइडेंटेड, मतलब इसके पास दो साइड होती हैं बाइंडिंग के लिए, तो हम दो काउंट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ई एन कितने प्रेजेंट है, दो, ई एन है दो, ठीक है। तो मैं इसको ऐसे लिखूंगा टू क्योंकि उसके बाइडेंटेड है, इंटू टू क्योंकि वो दो प्रेजेंट है, ठीक है, प्लस, ठीक है, क्लोरीन कितने हैं, दो प्रेजेंट है, क्लोरीन का एक ही होता है, वो अपना लोन पेयर बस एक ही एक ही बार दे सकता है, ठीक है। तो इसको मैं लिखूंगा प्लस टू, तो ये हो जाएगा four plus two is equal to six, ठीक है। तो कोऑर्डिनेशन नंबर ऑफ प्लेटिनियम यहां पर कितना होने वाला है, सिक्स, ठीक है। तो कोऑर्डिनेशन नंबर हो जाएगा इसका सिक्स। क्लियर हो गया सबको इतना, ठीक है। कोऑर्डिनेशन नंबर ज्यादातर कंपाउंड्स का सिक्स ही होता है। क्लियर हो गया। तो इसको वन वर्ड में लिख रहा हूं मैं, ध्यान से सुनो, ठीक है, कि कोऑर्डिनेशन नंबर यहां पे क्या होगा, कोऑर्डिनेशन नंबर ऑफ प्लेटिनियम यहां पर होगा सिक्स, ठीक है, और oxidation, oxidation state of platinum कितनी होगी इसकी, यहां पे कितनी निकल रही थी, प्लस टू, प्लस टू, ठीक है। अब यहाँ पे प्रैक्टिस करो इसके नाम के साथ, क्योंकि नाम नहीं पूछा है, मैं तुमसे करा रहा हूँ, ठीक है, कि नाम बताओ इसमें क्या होगा। क्लियर है, आगे चलते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर तुम्हारा जो फोर है, अब उसमें क्या है, यहाँ पे बोला है out of chlorobenzene and benzyl chloride which one gets easily hydrolyse by aqueous NaOH and Y, ठीक है। तो इसका रीजन देना है तुम्हें और कैसे कौन सा जल्दी से हाइड्रोलाइज हो रहा है वो हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर अपन अच्छे से लिखेंगे। सबसे पहले तो बना लो क्लोरोबेंजीन, ठीक है, ये मैं बना देता हूं ऐसा क्लोरोबेंजीन, ये बना मैंने क्लोरोबेंजीन, ठीक है। और देखो अब बेंजाइल पूछा है, पिछले वाले paper में बेंजाइल हैलाइड, अलाइल हैलाइड और अराइल हैलाइड पूछे थे, ठीक है, विनाइलिक हैलाइड पूछे थे। तो अगर तुम्हें पता होगा, याद होगा, ठीक है, तो मैंने क्या बोला था, जो भी बेंजाइल ग्रुप है, ठीक है, कैसे लिखेंगे उसको, बेंजाइल इसको बोलूंगा मैं, इसके ऊपर जो भी प्रेजेंट होगा उसको मैं बोलूंगा वो वाला ग्रुप। अगर अल्कोहल होता तो OH लिखता, अगर एल्डिहाइड होता तो तुमने सुना होगा बेंजाइल एल्डिहाइड, मैंने पिछले वाले में बताया था। क्लियर है। तो सुनो यहाँ पर क्या है, अब which one gets easily hydrolyse, तो उसको लिए मैं ऐसे लिख रहा हूँ, ठीक है, इसके लिए मैं ऐसे ऐसे बना रहा हूं और लिख रहा हूं यहाँ पे एक्वस NaOH, ये दोनों के लिए हो गया, अब इसमें से कौन सा जल्दी से हो जाएगा, कौन सा नहीं होगा, हमें इसके बारे में समझना है, ठीक है। क्या होगा, ठीक, ये तुम्हारा क्लोरीन है, अगर यहां से ये चला गया और एक यहां से ये चला गया, ठीक है, तो ध्यान देना यहां पे क्या बनेगा, यहां पे एक बन जाएगा प्लस और यहां पे बन जाएगा एक प्लस, ठीक है। तो ये बताओ कौन सा कार्बोकैटायन ज्यादा स्टेबल है। हमें पता है कि अगर बेंजीन के ऊपर जो प्लस चार्ज है वो डायरेक्टली है, डायरेक्टली अगर प्लस चार्ज है तो ये क्या होता है, अनस्टेबल होता है, ठीक है। तो ये वाला होगा अनस्टेबल, ये होगा तुम्हारा अनस्टेबल, क्लियर है। वहीं पे अगर मैं इसकी बात करूं तो देखो क्या हो रहा है, प्लस सिंगल डबल, तो यहां पे क्या आ गया, पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर, ठीक है। यहां पर आ गया तुम्हारा partial, partial double bond, double bond character आ गया। इसके कारण ये वाला क्या हो गया तुम्हारा, स्टेबल हो गया, ये वाला हो गया तुम्हारा स्टेबल, ठीक है। तो यहां पर जल्दी से NaOH से ये तुम्हारा क्या हो जाएगा, ये तुम्हारा जाके हाइड्रोलाइज हो जाएगा और बना देगा बेंजाइल अल्कोहल OH ऐसा, ठीक है। इसको ही होने में थोड़ा टाइम लग जाएगा क्योंकि ये ऑलरेडी क्या अनस्टेबल है। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो तुम कैसे लिख के आओगे, तुम लिख के आओगे कि तुम्हारा बेंजाइल क्लोराइड जो है get easily hydrolyse by in the presence of NaOH या फिर बाय एक्वस NaOH, ठीक है, due to stability of carbocation, due to stability of benzyl carbocation लिखना है या फिर कार्बोकैटायन लिखना है, वो तुम्हारी मर्जी है, ठीक है। तो ऐसे तुम्हें क्या मिल जाएगा, एक नंबर तुम्हें वैसे मिल जाएगा। फिर अपन आगे चलेंगे क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर जो फाइव पूछा गया था वो था write the IUPAC name of the following, ठीक है। आईयूपीएसी नेम ऐसे पूछा था, मैं उसको आईयूपैक बोलता हूँ, ठीक है। आईयूपीएसी नेम का सबसे पहला जो रूल होता है वो ये होता है कि सिलेक्शन ऑफ लॉन्गेस्ट चेन तुम्हें करना है, ठीक है। अब ध्यान दो यहाँ पे तुम्हें क्या दिख रहा है, one two three four, one two three four, one two three, यहाँ पे फोर दिख रहा है, ठीक है। ऐसे देखोगे तो फोर ही दिखेगा अगर जल्दबाजी करोगे तो। तो ध्यान से देखो हम क्या करेंगे इसको, पहले तो मैं लिखूंगा इसको सी एच थ्री, तुम ना भी लिखो तो भी चलेगा, ठीक है। सी एच थ्री सी, यहाँ पर सी एच थ्री, ठीक है, ये सी एच और यहाँ पर सी एच थ्री, ठीक है। अब इसको मैं थोड़ा ओपन करके लिख रहा हूं, ध्यान से देखना। इस वाले को मैं लिख रहा हूं सी एच टू और ये सी एच थ्री। जैसे ही तुम इसको ऐसे करके लिखना स्टार्ट कर दोगे तो तुम्हें एक लंबी चेन दिखने लगेगी। कौन सी दिखेगी, देखो वन टू थ्री फोर हो रहे थे हर जगह पे, अब देखो one two three four five, ठीक है। तो ये वाली जो चेन है, ये वाली जो चेन है, ये क्या हो गई, सिलेक्शन ऑफ लॉन्गेस्ट चेन हमने पहले कर लिया, क्लियर हो गया यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ से नंबरिंग स्टार्ट करोगे, यहाँ से करूं या यहाँ से करूं, बात वहां से करोगे तुम, ठीक है, या फिर नंबरिंग वहां से करोगे तुम जहां पे तुम्हारा फंक्शनल ग्रुप पास पड़ रहा है। ये तुम्हारा क्या है, फंक्शनल ग्रुप, सबको पता होगा ये बात तो, क्योंकि ये क्या है, अल्कोहल है। क्लियर हो गया। अब नंबरिंग स्टार्ट करते हैं। देखो तुम नंबरिंग स्टार्ट करोगे तो क्या आएगा, वन, ये टू, ठीक है, ये थ्री, ये तुम्हारा फोर और ये तुम्हारा फाइव।
क्लियर हो गया। अब यहाँ पे देखो ब्रैकेट के बाहर की चीजें सबसे पहले लिख लो, तो यहाँ पे तीन वाले कार्बन पर, तीसरे वाले कार्बन पर दो चीजें प्रेजेंट है, ठीक है। तो थ्री थ्री, यहाँ पे मैं लिखूंगा डाईमिथाइल, डाईमिथाइल, ठीक है, थ्री थ्री डाईमिथाइल हो गया, मतलब मैंने ब्रैकेट के बाहर की सारी चीजें कवर कर ली। नहीं सर आपने ऑल नहीं किया, फंक्शनल ग्रुप है बेटा, तो उसको अपन क्या करेंगे, ये देखो ये फंक्शनल ग्रुप है तो इसका क्या यूज होता है, सफिक्स, इसका होगा सफिक्स यूज, ठीक है। तो बस सबसे पहले अब चेन के बारे में बात कर लेते हैं। ये है तुम्हारा पेंट, हर जगह एन है तो एन, फिर जो उसका ई है उसको अपन रिप्लेस कर देंगे इसके फंक्शनल ग्रुप से, ठीक है। कहां पे प्रेजेंट है, सेकंड पे है, तो इसको मैं ऑल लिख दूंगा, खत्म, ठीक है। तो ये तुम्हारा हो जाएगा three three dimethyl pentane two ol, ठीक है, ये तुम्हारा आंसर हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात ही नहीं, ठीक है। चलो अब आगे चलते हैं। देखो एक अच्छा क्वेश्चन, सिक्स्थ क्वेश्चन है जो तुम्हारा, ठीक है, ये भी पूछा गया था 2018 में और ये मैंने बताया हुआ है लाइव क्लास में अपन ने ऐसे बहुत सारे चीजें कैसे कैसे बनती है, कैसे कैसे करेंगे अपन उसको, न्यूमेरिकल कैसे करेंगे, फॉर्मूला कौन सा लगाएंगे, ये मैंने डिस्कस किया था अपन ने, ठीक है। पहली लाइव क्लास थी वो मेरी, चलो ठीक है, तो मुझे याद है। यहाँ पे क्या है, calculate the freezing point of the solution, ठीक है। तो ये कह रहा है कि टीएफ निकालो, टीएफ निकालना है किसका, ऑफ अ सॉल्यूशन कंटेनिंग, जिसमें 60 ग्राम ग्लूकोज प्रेजेंट है, ठीक है, 60 ग्राम ग्लूकोज प्रेजेंट है, ठीक है। तो चलो यहां पर तुम्हारे पास अब दो चीजें हैं, किस किस से बन रहा है, ग्लूकोज और यहाँ पे वाटर है, तो मैं ये मान लेता हूं ग्लूकोज और वाटर का सॉल्यूशन हो रहा है, तो इसको थोड़ा सा अपन समझते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो वाटर, ठीक है, प्लस ग्लूकोज के सॉल्यूशन, क्या ग्लूकोज के साथ एक बन रहा है तुम्हारा सॉल्यूशन, ठीक है ना, ऐसे बन रहा है, ठीक है। तो चलो मतलब ये तुम्हारा बन रहा है, ये तुम्हारा सॉल्यूशन बन रहा है, ठीक। यहां पर 60 ग्राम ग्लूकोज प्रेजेंट है, तो 60 ग्राम प्रेजेंट है, तो तुम्हारा जो वाटर है ये क्या हो जाएगा, सॉल्वेंट हो जाएगा। तो फॉर्मूला सबसे पहले अपन लिखेंगे, ठीक है। T F is equal to तुम्हारा क्या होता है, चलो यहाँ पे लिख रहा हूं मैं formula, T F is equal to होता है तुम्हारा I into K F into molality small M, ऐसा होता है फॉर्मूला, सबको याद है, ठीक है, इतना समझ में आ गया। चलो अब देखो के एफ को मैं क्या बोल सकता हूँ, क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। यहां पर टी एफ की वैल्यू कितनी गिवन है तुम्हारे पास, टी एफ की वैल्यू नहीं दी है क्योंकि फ्रीजिंग पॉइंट ही तो पूछा है, ठीक है। यहां पर अब मैं निकालूंगा तो कितना दिया है, 60 ग्राम ग्लूकोज गिवन है। तो इस फॉर्मूले को थोड़ा और ओपन करो, ऐसे लिखूंगा मैं I into K F, molality का मतलब होता है given weight of solute upon molecular weight of solute into solvent का वेट, अगर केजी में है तो ठीक है, हमें पता है ग्राम में दिया है तो ऊपर करूंगा मैं थाउजेंड से इंटू, ऐसे। क्लियर हो गया। और मैंने एक चीज बताई थी कि ग्लूकोज हो, ठीक है, यूरिया हो, सुक्रोज हो या फिर कोई भी शुगर हो, ठीक है, यहाँ पे कोई भी शुगर हो, उस सबका जो वॉन्ट हॉफ फैक्टर है वो वन होता है, मतलब वो जब भी सॉल्यूशन के अंदर जाते हैं तो वो एक ही पार्ट में टूटता है, ऐसा हम मानते हैं, ठीक है। तो वहां पे आई की वैल्यू कितनी हो गई तुम्हारी, वन हो गई। तो चलो सारी वैल्यूज को लिखते हैं अपन। यहाँ पे हमारे पास टीएफ नहीं पता, केएफ पता है हमको कितना ऐसा, ठीक है। तो one into one point eight six ये देखो 1.86, ठीक है, into given weight of solute given है क्या, देखो 60 ग्राम ग्लूकोज जा रहा है, तो मैं लिख रहा हूं 60 इंटू थाउजेंड, थाउजेंड तो पहले से ही गिवन था। Molecular weight of glucose given है क्या, यहाँ पे देखो कितना प्रेजेंट होगा, ग्लूकोज गिवन है मोलर मास 180 इंटू यहां पर सॉल्वेंट, तुम्हारा सॉल्वेंट क्या है, वाटर है, क्या वाटर का गिवन है, हाँ दिया है, कितना 250, तो 250 इसका दिया है। क्लियर हो गया यहाँ पे सबको। Is equal to T F चल ही रहा है हमारा, ये चल रहा है टी एफ, ठीक, किसी को दिक्कत यहाँ पे नहीं ना, ठीक। जहां पे आप टी एफ की वैल्यू जब तुम कैलकुलेट करोगे तो यहां से देखो यहाँ पे क्या जाएगा 250, ये 4, ठीक है, ये तुम्हारा 3, यहां से 3 से इसको काटोगे तो आएगा 0 पॉइंट, ये आएगा तुम्हारा 6 2, ठीक है, 4 इंटू सिक्स टू ये हो जाएगा तुम्हारा कितना, ये हो जाएगा तुम्हारा एट टू पॉइंट फोर, ठीक है, 2.48 तुम्हारा ऐसा आएगा। क्लियर है, 2.48 आएगा तुम्हारा टीएफ, तो ये आ गया तुम्हारा टीएफ की वैल्यू, ठीक है। मतलब जो ग्लूकोज प्रेजेंट था इसमें calculate freezing point of a solution निकालना है, मैं ध्यान रखना, ठीक है, ये सॉल्यूशन का अपन निकालना था, ये अपना सिर्फ ग्लूकोज का निकला, तो हमें को पता है, हमको क्या पता है कि T F is equal to क्या होता है, देखो T F is equal to T F T naught F minus T F होता है। टी एफ क्या होता है तुम्हारा, टी नॉट एफ क्या होता है, प्योर वाटर का फ्रीजिंग पॉइंट, हमको पता है वो कितना होता है, 273 कुछ होता है, 273 minus T F is equal to T F तुम्हारा ये। क्लियर हो गया। यहाँ पे हमें इसकी वैल्यू मिल चुकी है, इसकी वैल्यू नहीं मिली है, ग्लूकोज वाले की नहीं मिली है ना, ठीक है, ग्लूकोज वाले की नहीं मिली हमें, ठीक है। तो क्या निकालूंगा मैं, टी एफ, इसको मैं इस साइड लेके आऊंगा, इसको मैं इस साइड लेके आऊंगा, तो देखो क्या आएगा, देखो टी एफ, ठीक है, ये तुम्हारा ग्लूकोज लिख देता हूं ऐसे, is equal to 273 minus, इसको मैं इधर लेके गया, इसकी वैल्यू कितनी है two point two point four eight, two point four eight, ठीक है। तो लगभग लगभग इसकी वैल्यू तुम्हारी कितनी आएगी, टी एफ जो जी है इसका लगभग आएगा 270 केल्विन के आसपास आएगा, ठीक है। ये कैलकुलेट कर लेंगे ना, 270.5 कुछ ऐसे कुछ आएगा, ठीक है, इतने तुम्हारा ऐसे वैल्यू आएगी। क्लियर हो गया। तो तुम्हारा इजी इजी था ये। इसमें क्या क्या हुआ है उसके बारे में अपन एक बार और डिस्कस कर लेते हैं, ध्यान से देखना। Calculate freezing point of a solution containing 60 gram glucose, मतलब उसने ये पूछा है सॉल्यूशन का फ्रीजिंग पॉइंट बताओ जब उसके अंदर ग्लूकोज प्रेजेंट है। तो मतलब वही बोल रहा हूं मैं, यहाँ पे फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ, इसको मैं ऐसे लिखता हूं, ठीक है, ध्यान से देखना, ये मैं लिख रहा हूं प्योर वाटर, ठीक है, और यहाँ पे मैं लिख रहा हूं ग्लूकोज के साथ जब प्रेजेंट है, और ये तुम्हारा सॉल्यूशन का, सॉल्यूशन का अपन ने निकाल लिया था, हमें चाहिए था ग्लूकोज का, तो मैंने वैल्यूज को इधर उधर कर दिया, तो ये तुम्हारा किसका आया था, सॉल्यूशन का। ऐसे लिखना नहीं, लेकिन मैं समझाने के लिए लिख रहा हूँ, ठीक है। तो तुम्हारा वैल्यूज को इधर उधर करा, आंसर तुम्हारा ये आ गया। क्लियर है, ठीक है। चलो अब आगे चलें। देखो क्वेश्चन नंबर 7 काइनेटिक्स से क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, ये वाला भी मैंने बहुत अच्छे से कराया था, शायद ये अपन ने रिवीजन क्लास में भी पढ़ा था, ठीक है। क्या है, for a reaction two N two O five बना रहा है क्या, four N O two plus O two बना रहा है, ठीक है। तो रिएक्शन मैं हमेशा लिखता ही हूं अपने साइड से भी, तो ऐसे लिख रहा हूं टू एन टू ओ फाइव जो कि गैस है, ठीक है, वो गैस का नहीं लिख रहा हूं सिंबल, ठीक है। यहाँ पे कितना प्रेजेंट है, फोर एन ओ टू बना रहा है, प्लस यहाँ पे ओ टू गैस है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे चीजें क्या क्या है, सब गैस है, सब गैस है, लिख ही देता हूँ, ठीक है। ये गैस चीजें क्या क्या है ध्यान देना, ठीक है। Rate of formation of NO2, ठीक है, तो मैंने यही बताया था रेट ऑफ फॉर्मेशन जो है मतलब एक चीज बनते जा रही है, ठीक है, रिएक्टेंट कम होता है, प्रोडक्ट बनते जाता है, बनेगा तो दिखेगा, ठीक है, जब फॉर्म होगा तो अपीयर होगा। तो मैंने बताया था इसको मैं क्या बोल सकता हूं, rate of appearance, rate of appearance of NO2 कितना दिया है यहाँ पे ध्यान दो, 2.8 इंटू टेन की power minus three M S minus one ऐसे लिखा है, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखा है, calculate rate of disappearance of N two O five. N two O five क्या है, तुम्हारा रिएक्टेंट है, ठीक है। तो रिएक्टेंट हमेशा डिसअपियर होगा तभी तो प्रोडक्ट बनेगा, क्लियर है। तो अब यहां से हम, मैंने बताया था बहुत अच्छे से कि जब भी ऐसी रिएक्शन आती है, जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है, तो तुम क्या करते हो, हमेशा जाते हो रेट ऑफ रिएक्शन से। रेट ऑफ कैसे जाते हैं हम, रिएक्शन से, क्लियर है यह बात। रेट ऑफ रिएक्शन क्या होता है बेटा, चलो देखो यहाँ पे ये होता है तुम्हारा रिएक्टेंट के बारे में अगर मैं लिखूं माइनस, तो ध्यान दो मैं रेट ऑफ रिएक्शन लिख रहा हूं, लेकिन इसका नहीं लिखूंगा। क्यों नहीं लिखूंगा, देखो क्योंकि पूरे क्वेश्चन में कहीं O2 का जिक्र ही नहीं है, तो मैं उसके बारे में लिखूं ही क्यों, टाइम वेस्ट क्यों करूं मैं, ठीक है। यहाँ पे देखो फिर लिखूंगा मैं रिएक्टेंट का रेट ऑफ रिएक्शन क्या होता है, ध्यान देना अच्छे से। रिएक्टेंट को हम नेगेटिव में बताते हैं, चेंज इन कंसंट्रेशन तो डेल्टा N2O5, ठीक है, अपॉन रेट ऑफ रिएक्शन में कोफिशिएंट लिखते हैं नीचे, तो 2 इंटू डेल्टा टी ऐसे इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, इज इक्वल टू हो जाएगा तुम्हारे delta concentration of NO2, product है ये तो यहाँ पर नेगेटिव साइन नहीं आएगा, ठीक है, ये जाएगा नीचे कोफिशिएंट और यहाँ पे हो जाएगा डेल्टा टी, खत्म, ठीक है। और अब ध्यान से सुनो एक बात जो मैंने बहुत अच्छे से बताई थी, क्या बताई थी कि इसको मैं पूरे को क्या लिख सकता हूं, देखो रेट ऑफ लिख सकता हूं डिसअपियरेंस, इस पूरे को मैं लिख सकता हूं रेट ऑफ डिसअपियरेंस, और इतने पूरे को मैं लिख सकता हूं क्या, रेट ऑफ अपीयरेंस, ठीक है। क्या बोला था मैंने वहां पर कि डिसअपियरेंस वो होता है जब तुम कोफिशिएंट के साथ रेट ऑफ रिएक्शन में से कोफिशिएंट हटा दो तो तुम्हारा डिसअपियरेंस हो जाएगा, नेगेटिव साइन के साथ, मतलब साइन के साथ होता है। क्लियर हो गया यहाँ पे, ठीक है। तो इसको मैं लिखूंगा rate of, rate of disappearance, disappearance, ठीक है, upon two is equal to, अब देखो क्या लिखूंगा मैं, इसको लिखूंगा rate of appearance, rate of appearance, ठीक है, ऑफ NO2 ऐसा अपॉन 4, ठीक है। इसको यहीं से काट दो टू टू से। वैल्यू किसकी चाहिए ध्यान दो तुम्हें, तुम्हारे पास वैल्यू गिवन है फॉर्मेशन की, डिसअपियर का निकालना है, तुम्हें ये निकालना है और तुम्हारे पास इसकी वैल्यू गिवन है तो डायरेक्टली पुट कर दो यहाँ पे, ठीक है। तो rate of disappearance is equal to कितना हो जाएगा, ध्यान दो यहाँ पे 2.8 है, 2.8 इंटू टेन की power minus three M S minus one upon two हो जाएगा। इसको काट दो तो ये कितना आएगा 1.4। तो आंसर तुम्हारा क्या होने वाला है, ध्यान दो, आंसर तुम्हारा हो जाएगा, आंसर will be 1.4 into ten की power minus three M S inverse. ठीक है, यूनिट लिखना कंपलसरी है, बिना यूनिट के मत करके आना क्वेश्चन। ठीक है, ऐसे करोगे दो नंबर पूरे के पूरे मिल जाएंगे। क्लियर हो गए यहाँ पे। ठीक है, तो मैं दो फॉर्मूले लिख रहा हूं जिससे अपन ने ये सॉल्व करा है। ठीक है, एक बार लिख लो पूरा ये। ठीक है, चलो अब मैं दो फॉर्मूले लिख रहा हूं, वो लिख लो अच्छे से। क्या थे तुम्हारे, एक तो rate of reaction, rate of reaction के बारे में। रेट ऑफ रिएक्शन क्या है, change in concentration, change in concentration of reactant upon तुम्हारा टाइम, और अगर रिएक्टेंट लिखा है तो मैं इसको माइनस करूंगा। ठीक है, अब वहीं पे अगर मैंने प्लस लिखा है तो मतलब वो क्या हो जाएगा, change in concentration of product, change in concentration of product upon time, upon time. ठीक है, अगर कोफिशिएंट है कोई तो वो भी लिखेंगे। ठीक है, कोफिशिएंट, ठीक है, यहां पर भी कोफिशिएंट, उसका भी इंटू होगा, ध्यान रखना ये बात। ठीक है, तो ऐसे लिखो फॉर्मूला, कोफिशिएंट के साथ इंटू करो तब। ठीक है, अब अगर मुझे डिसअपियरेंस अपीयरेंस लिखना है, ठीक है, या तो डिसअपियरेंस या फिर मुझे अपीयरेंस के बारे में बताना है। ठीक है, रेट ऑफ डिसअपियरेंस या फिर रेट ऑफ अपीयरेंस, तो मैं कैसे लिखूंगा, ठीक है, विथ साइन, तो मैं लिख रहा हूं साइन, ठीक है, विथ साइन मैं लिख रहा हूं change in concentration, change in concentration upon time, बस इतना। ठीक है, ये दो चीजें ध्यान रखो, पूरे क्वेश्चन कर जाओगे जब भी आएगा, है ना, पूरे क्वेश्चन कर जाओगे। विथ साइन का मतलब क्या है, पूरे को इसको उठाओगे, ऐसा नहीं कि माइनस साइन छोड़ दिया, माइनस साइन छोड़ दिया तुम्हारा माइनस में जाएगा रेट, और रेट माइनस में आ ही नहीं सकता। ठीक है, स्पीड कभी नेगेटिव में चलते हो, उल्टा चलोगे तब भी तो तुम्हारी स्पीड बताएगा ही वो। ठीक है ना, चलो अब आगे चलते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर 9 पे जंप कर दिए हैं हम सीधे सीधे, क्योंकि how do you convert the following, हमें ये इस पे जाना है। ठीक है, सेट नंबर 1 में ही पूछा गया, सारे सेट नंबर 1 के ही हैं क्योंकि बाकी के पूरे सेट तुम्हारे सेम है। ठीक है, और जो क्वेश्चन इस साल नहीं है सिलेबस में वो अपन कवर नहीं कर रहे हैं, हमें जल्दी जल्दी से देखना है क्या क्या आता है क्वेश्चन। ठीक है, चलो 2 नंबर में पूछा क्या था, क्या है, एथेनॉल से प्रोपेनॉन। ठीक है, तो सबसे पहले एथेनॉल ही बना लो, सी एच थ्री, ठीक है, सी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पे एक एच, ये होगा एथेनॉल, यही होगा एक कार्बन वाला, एक कार्बन वाला, ठीक है, एक कार्बन मतलब एक ग्रुप को छोड़ के एक कार्बन वाला, वो पहला ग्रुप होता है। ठीक है, चलो ये तुम्हारा हो गया एथेनॉल। ठीक है, चलो अब उसके बाद बनाना है तुम्हें प्रोपेनॉन। ठीक है, तो डायरेक्ट मुझे बनाना है प्रोपेनॉन, तो उसको मैं लिखूंगा सी एच थ्री, ठीक है, सी डबल बॉन्ड ओ, ये सी एच थ्री।
कीटोन का पहला वाला कंपाउंड है ये, क्योंकि कीटोन में क्या होता है, दोनों के साइड पे जुड़ा होना चाहिए ना एक एक ग्रुप, ऐसे बनना चाहिए ना, एक आर यहाँ पे होना चाहिए, एक आर इधर पे, तो पहला ग्रुप तुम्हारा यही होता है प्रोपेनोन, ठीक। तो मतलब यहां से मुझे यहां जाना है, ठीक है, तो तुम्हें दिख रहा है कि यहाँ पे दो कार्बन है, यहाँ पे एक तीन कार्बन है, तो मुझे कार्बन बढ़ाना है, या तो मैं साइनाइड जोड़ दूं, साइनाइड जोड़ दूं, फिर मुझे नाइट्रोजन हटाना पड़ेगा वहां पे, ठीक है, या तो फिर मैं जोड़ सकता हूं क्या ग्रिग्नार्ड, ठीक है। तो मैं अब ग्रिग्नार्ड जोड़ रहा हूं, तो ध्यान से देखना, ग्रिग्नार्ड जोड़ोगे तो क्या बनेगा, सबसे पहले मैंने ऐसे बनाया, यहाँ पे आर एम जी एक्स, कितने कार्बन चाहिए, एक कार्बन, तो आर की जगह पे क्या रखूंगा, सी एच थ्री अकेला, ठीक है, तो सी एच थ्री ये एम जी, हेलोजन कोई भी ले लो मतलब नहीं, वो वापस हट जाएगा अपना, ठीक। तो हमको पता है ग्रिग्नार्ड का ये होता है नेगेटिव पार्ट, ये होता है पॉजिटिव पार्ट, क्लियर, ठीक। अब यहाँ पे देखो ये बॉन्ड की शिफ्टिंग होगी, यहाँ पे नेगेटिव आएगा, यहाँ पॉजिटिव आएगा, क्लियर, ठीक है। तो नेगेटिव को पॉजिटिव पे जोड़ो, पॉजिटिव को नेगेटिव पे जोड़ो, कैसे बनाओगे, सी एच थ्री, ठीक है, सी यहां पर आएगा नेगेटिव तो प्लस पर जोड़ दो, ठीक है, एम जी सी एल जोड़ दिया प्लस पार्ट, ठीक है, एच इसके पास ऑलरेडी है ही, एक और जोड़ दो, इस पे पॉजिटिव पर नेगेटिव जोड़ दो, ये हो जाएगा सी एच थ्री ऐसा, क्लियर, ठीक है। अब हमको एक बात और पता है, जब भी ग्रिग्नार्ड जोड़ते हैं तो हमें साथ में उसका हाइड्रोलाइसिस करना पड़ता है, मतलब वाटर डालना पड़ता है, तो वाटर डाल दो इसमें, जैसे ही तुमने डाला वाटर, ठीक है, जैसे ही तुमने वाटर डाला तो अब क्या होगा, यहां से बॉन्ड टूटेगा MgCl वाला, ठीक है, तो क्या लेके जाएगा ये, इसके पास क्या होता है, एक H एक पॉजिटिव, ठीक है, H प्लस OH माइनस होता है, ठीक है, जैसे ही मैंने डाला तो ये निकाल देगा Mg, ठीक है, ये Cl और ये OH ऐसा, ये Cl ये OH निकाल दिया, बचा क्या, एक H इस पे आके जोड़ दो डायरेक्ट, ठीक है, CH3, ठीक है, CH, ये CH3 और यहां पर O और ये H, ठीक है, ये तुम्हारा कौन सा बन गया, सेकेंडरी अल्कोहल, इसको मैं बोलता हूं सेकेंडरी अल्कोहल, क्लियर है। और हम सबको पता है कि अगर मैंने सेकेंडरी अल्कोहल का कर दिया ऑक्सीडेशन किसी भी ग्रुप से, ठीक है, नॉर्मल वाला ले लो, सी आर ओ थ्री से कर दो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, अगर ऑक्सीडेशन कर दिया मैंने सेकेंडरी अल्कोहल का के एम एन ओ फोर से कर दो, कोई दिक्कत नहीं उसमें, ठीक है, तो क्या बनेगा तुम्हारा, कीटोन बनेगा, ठीक है, डायरेक्ट ये क्या बना देगा, कीटोन, तो बन गया तुम्हारा ये प्रोडक्ट। क्लियर हो गया, इतना पूरा तरीका समझ में आ गया। साइनाइड क्यों नहीं लिया, साइनाइड इसलिए नहीं क्योंकि नाइट्रोजन को हटाना पड़ता फिर, तो उतनी बड़ी प्रोसेस में मैं क्यों जाऊं, क्लियर, ठीक, इतना समझ में आ गया। अब देखो, अब सेकंड वाला तुम्हारा क्या है, बी वाला, टोलुइन से बनाना है बेंजोइक एसिड, हमको पता है टोलुइन क्या होता है, ये होता है, ठीक है, यहां पर होता है सी एच थ्री ऐसा। अगर मुझे यहां से डायरेक्ट बनाना है क्या, C double bond O H ऐसा, ठीक है, ये बनाना है मुझे सी डबल बॉन्ड ओ, ये ओ और ये एच, तो कुछ नहीं करना, डायरेक्ट प्रोसेस होती है, इसमें डाल दो के एम एन ओ फोर, ठीक है, डायरेक्ट बना दो तुम्हारा तो ये बन जाएगा। कई जगह पे लिखा रहता है ऐसा के ओ एच और वाटर, ठीक है, ऐसा, ठीक है, तो तुम्हारा ये क्या बन जाएगा, डायरेक्ट बन जाएगा तुम्हारा कौन सा, बेंजोइक एसिड। तो ये क्या बना तुम्हारा, ये बना टोलुइन से, टोलुइन से बेंजोइक एसिड, बेंजोइक एसिड, ठीक है। यहाँ वाटर डाला रहता है, ध्यान रखना, यहाँ वाटर होता है, ठीक है। क्लियर हो गया तुम्हारा, ये दो चीजें हो गई। तो ये हो गया तुम्हारा ए वाला पार्ट, ये हो गया तुम्हारा बी वाला पार्ट। क्लियर है, डायरेक्ट प्रोसेस होती तुम्हारी इस वाली। क्लियर हो गया। चलो अब अपन आगे चलते हैं। अब देखो नाइन्थ के और मैं एक अच्छा सा क्वेश्चन पूछा था, बहुत अच्छा लगा मेरे को क्वेश्चन, ठीक है। अमाउंट फॉर द फॉलोइंग, ठीक है, अकाउंट फॉर द फॉलोइंग, मतलब यहाँ पे अब तुम्हें बताना है कि भाई ये चल क्या रहा है यहाँ पे, यही पूछ रहा है, मतलब यही है इसका, ठीक है। Aromatic carboxylic acid do not undergo Friedel Craft reaction, ठीक। एरोमेटिक कार्बोक्सिलिक एसिड, तो सबसे पहले तो एरोमेटिक पता होना चाहिए तुम्हें क्या होता है, बेंजीन मान लो, ठीक है, डबल बॉन्ड कॉन्जुगेटेड होने चाहिए, सी डबल बॉन्ड ओ, ये ओ और ये एच, ठीक है। ये बोल रहा है फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन क्यों नहीं करता, तो हमें पता है फ्रीडल क्राफ्ट में क्या होना चाहिए, A L C L three के प्रेजेंस में होता है, सबको पता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, एक सी एल, ये A L C L two, ऐसे भी लिख सकता हूँ, ठीक है। तो अब ध्यान से सुनना, ठीक है। ये सी एल, ये ए एल, ठीक है, यहाँ पे क्या है, उसके पास लोन पेयर भी होता है, ठीक है। तो ये क्या करता है, यहां पर इसके साथ बॉन्डिंग करने लगता है, कॉम्प्लेक्स बना लेता है। कैसे कॉम्प्लेक्स बनाएगा ध्यान देना, ठीक है। ये तुम्हारा ये रहा एरोमेटिक सिस्टम, ये रहा तुम्हारा बेंजोइक एसिड, ये OH, तो ये क्या करता है, एल्यूमिनियम A L C L three, यहां पर एक कॉम्प्लेक्स बना लेता है ऐसा, ठीक है। जैसे ही ये कॉम्प्लेक्स बना लेगा वैसे ही ये तुम्हारा क्या होता है, डीएक्टिवेटिंग ग्रुप। अब यहाँ पे कॉम्प्लेक्स बन गया, अब अगर तुम इसको कराना चाहोगे तो होगा ही नहीं, क्योंकि हमेशा पता है हमें कि Friedel Craft alkylation in the presence of AlCl3 होती है, वो बना लेगा कॉम्प्लेक्स, तो फिर रिएक्शन ही नहीं होगी। क्लियर हो गया। जब रिएक्शन ही नहीं होगा तो बनेगा क्या, फिर अल्काइलेशन कहां से हो गया, ना अल्काइलेशन ना अराइलेशन हो गया, ठीक है, ना असाइलेशन ना अल्काइलेशन हो गया। क्लियर हो गया। अब जब इसमें तुम वापस से वाटर डालोगे तो ये भी देख लो, अगर वापस से वाटर डालोगे तो ये बॉन्ड टूट जाएगा, वापस से ही बना लेगा बेंजोइक एसिड, ऐसा वापस से ही बेंजोइक एसिड बना लेगा। ये पॉइंट इंक्लूड करने की जरूरत नहीं है, बस इतना याद रखना कि वो कॉम्प्लेक्स बना लेता है, जिसके कारण फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन या फिर असाइलेशन होना मुश्किल हो जाती है। क्लियर, ठीक है। अब देखो तुम्हारा बी वाला पॉइंट बोल रहा है pKa value of four nitrobenzoic acid is lower that of benzoic acid, ठीक है, ये बोल रहा है, समझो अब अच्छे से, ठीक है, ध्यान से देखना। तो क्या बोल रहा हूं मैं यहाँ पे पीकेए वैल्यू मतलब किसका, यहाँ पे सबसे पहले तो बना लो कंपाउंड, ये बनाया मैंने एक कंपाउंड ऐसा, ठीक है, यहां पर होगा सी डबल बॉन्ड ओ, ये ओ, ये एच, यहां पर होगा तुम्हारा NO2 group, clear है। और एक साइड है तुम्हारा बेंजोइक एसिड, एक साइड है तुम्हारा बेंजोइक एसिड ऐसा, सी डबल बॉन्ड ओ, ये ओ और ये एच, ठीक है। तो हम सबको पता है ये कौन सा होता है तुम्हारा, ये होता है तुम्हारा minus I group, minus I group, ठीक है, जिसको मैं लिख सकता हूं ये क्या होता है तुम्हारा electron, electron withdrawing group, withdrawing group लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं, इसको लिख सकता हूं ना ऐसे। मतलब ये क्या करेगा, ये सिस्टम से इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, खींचेगा, ऐसा अपने साइड खींचेगा इलेक्ट्रॉन को, ठीक है। तो हमको पता है जो भी H प्लस देता है वो एसिड होता है, ठीक है। और अगर उसका एनायन फॉर्म ज्यादा स्टेबल है, अगर ज्यादा स्टेबल है तो वो क्या हो जाएगा, अगर ये एनायन फॉर्म ज्यादा स्टेबल है तो ये क्या हो जाएगा, ज्यादा एसिडिक हो जाएगा, ज्यादा एसिडिक हो जाएगा। क्लियर हो गया। और अगर ज्यादा एसिडिक हो गया, ठीक है, ज्यादा एसिडिक हो गया तो पी के ए वैल्यू क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, पी के वैल्यू कम हो जाएगी। क्लियर हो गया। वहीं पे इसकी बात कर लो। अब चलो देखो यहां पर अब क्या होने वाला है, ये तो वाला ग्रुप, ये वाला ग्रुप का है डीएक्टिवेटिंग, ठीक है। अब अगर ध्यान से देखना क्या होगा, अगर ये एक इलेक्ट्रॉन देगा, मतलब अगर ये H प्लस देगा तो क्या बनेगा, ध्यान से देखो, ये बनेगा सी डबल बॉन्ड O, ये O, ये नेगेटिव। क्लियर है। यहाँ पे जैसे ही ये नेगेटिव बनेगा तो इसको, इसके नेगेटिव को खींचने के लिए कोई ग्रुप नहीं है, नो ग्रुप, नो ग्रुप, जिसके कारण जो तुम्हारा बेंजोइक एसिड है, जो तुम्हारा बेंजोइक एसिड है, ये क्या हो जाएगा, वीक एसिड। देन तुम्हारा क्या, तुम्हारा four nitro, four nitro benzoic acid से, बेंजोइक एसिड से। क्लियर हो गया। और अगर वीक हो गया तो पीके वैल्यू क्या हो जाएगी, मतलब ये वीक, वीक एसिड हो गया, ठीक है, ये एसिड कौन सा हो गया, वीक एसिड हो गया, ठीक है। तो पीके वैल्यू क्या हो जाएगी इसकी, ज्यादा हो जाएगी, उल्टा चलता है ना, पीके वैल्यू ज्यादा हो जाएगी। तो रीजन यही है, रीजन क्या है, due to electron withdrawing group, ठीक है, pK value of four nitrobenzoic acid is lower than benzoic acid. Clear है, यहाँ पे समझ में आ गया, ठीक। तो ये इसका रीजन था, ठीक। चलो अब आगे चलते हैं। देखो अब इलेवेंथ क्वेश्चन क्या बोल रहा है तुम्हारा, इलेवेंथ क्वेश्चन है give reason for the following, ठीक है। इन सब के लिए तुम्हें रीजन बताने हैं, सारे के सारे एक एक नंबर के हैं, ठीक। क्या है तुम्हारा, measurement of osmotic pressure method is preferred for the determination of molar masses of macromolecules such as protein and polymers, ठीक है। तो ये बोल रहा है कि ऑस्मोटिक प्रेशर का ही यूज क्यों करते हो तुम, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम ये बता देते हैं कि ऑस्मोटिक प्रेशर जो है वो टेन की पावर माइनस थ्री एटीएम जैसे छोटे छोटे प्रेशर पे भी काम कर सकती है और वो इतने छोटे मॉलिक्यूल को भी डिटरमाइन कर सकती है, ठीक है। वहीं पे अगर हम बात कर रहे हैं, देखो ये तुम्हारे क्या प्रोटीन और पॉलीमर्स की बात चल रही है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर प्रोटीन की बात करूं, ठीक है, अगर मैं यहाँ पे प्रोटीन की बात करता हूं तो ध्यान से सुनना, ये जो प्रोटीन होते हैं, अगर मैंने मान लो बॉइलिंग पॉइंट से निकाल रहा हूं मैं, तो मुझे पता है यहाँ पे मुझे क्या करना पड़ेगा, टेम्परेचर बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। टेम्परेचर बढ़ाने पर प्रोटीन जैसे मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, वो डीनेचुरेशन करने लगते हैं, मतलब उसके जो मॉलिक्यूल हैं वो टूटने लगेंगे।
ठीक है, डीनेचुरेशन होने लगेगा। और अगर ये होने लगा तो ना तो तुम्हें अच्छे से मॉलिक्यूलर फॉर्मूला मिल पाएगा, ना तुम्हें कुछ मिल पाएगा, इसलिए अपन एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट तो यूज कर नहीं सकते। सेम चीज तुम्हारी फ्रीजिंग पॉइंट के साथ है, ठीक है। मतलब ऑस्मोटिक प्रेशर का इसलिए यूज कर रहे हो क्योंकि ये स्मॉल मैग्नीट्यूड के लिए भी यूज होता है। स्मॉल मैग्नीट्यूड मतलब मैग्नीट्यूड का मतलब ये होता है क्वांटिटी, छोटी सी क्वांटिटी को भी मेजर कर सकता है तुम्हारा क्या, ऑस्मोटिक प्रेशर। क्लियर हो गया इतना, ठीक है। अपन यहाँ पे टेम्परेचर ना तो बढ़ा सकते हैं ना तो ज्यादा कम कर सकते हैं, ज्यादा नहीं बढ़ाओगे क्योंकि डीनेचुरेशन हो जाएगा। तो एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट तो गया, वेपर प्रेशर की तभी चला गया, ठीक है। फ्रीजिंग पॉइंट भी तुम यहाँ से निकाल नहीं सकते, फ्रीजिंग पॉइंट से मॉलिक्यूलर मास का डिटर्मिनेशन नहीं हो सकता। क्लियर है। चलो अब देखो तुम्हारा बी की बात आ रही है, aquatic animal are more comfortable in cold water than in a warm water, ठीक है। तो चलो अपन यहाँ पे बात कर लेते हैं, एक बीकर मैंने इधर रखा, ठीक है, एक बीकर मैंने इधर रखा, ठीक है। यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, इसको वार्म कर रहा हूँ थोड़ा सा, लेकिन यहाँ को मैंने नॉर्मली रख दिया, नॉर्मली रखा है, ठीक है। ये तुम्हारा कोल्ड है, ये तुम्हारा हॉट वाटर है, ये है तुम्हारा हॉट वाटर, ठीक है। तो अब ध्यान से सुनना, हमने एक चीज पढ़ी हुई है कि अगर हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं, ठीक है, ये तुम्हारा सॉल्यूशन है, अगर मैंने क्या करा, अगर मैंने टेम्परेचर बढ़ाया, ठीक है, तो हमें पता है एटमॉस्फेयर में क्या होगी, O2 प्रेजेंट होगी, यहां पर भी O2 प्रेजेंट होगी, ठीक है। एटमॉस्फेयर में क्या होती है, O2 गैस प्रेजेंट होती है। तो अगर मैं टेम्परेचर बढ़ाता हूं तो ले चैटलियर प्रिंसिपल ये बोलता है कि जैसे ही टेम्परेचर बढ़ेगा तो सॉल्युबिलिटी, सॉल्युबिलिटी ऑफ गैस क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। जैसे ही तुम्हारा क्या बढ़ा, टेम्परेचर बढ़ा। इतना समझ में आ गया। जैसे ही टेम्परेचर बढ़ता है सॉल्युबिलिटी कम हो जाती है, ठीक है। तो सोचो समर का टाइम चल रहा है, ठीक है, नदियां में, ठीक, तो वहां पे एक्वेटिक लाइफ होगी, ठीक है, रिवर में एक्वेटिक लाइफ होगी, तो जहां पर क्या होगा, एकदम जो वहां पे वेपर बनने लगेगा, ठीक है, वहां पे जो भी गैस होगी वो कम डिसॉल्व होगी, कम डिसॉल्व होगी तो सबको पता है ना, जितनी भी लिविंग थिंग्स होती हैं सबको क्या O2 तो चाहिए ना अपनी प्रोसेस के लिए, ठीक है। तो वहां पर क्या होगा, O2 ही नहीं मिल पाएगी, तो सबसे अच्छे से कहां पे रह सकते हैं वो, वार्म वाटर में नहीं रह सकते, कोल्ड वाटर में रह सकते हैं। वार्म वाटर में गैस ही डिसॉल्व नहीं होगी ना, सिंपल सी बात ये है। क्लियर हो गया। चलो अब आगे जाओ, आगे तुम्हारा किसके बारे में बात करनी है हमें, थर्ड वाला। देखो सी पॉइंट क्या है तुम्हारा, सी पॉइंट बोल रहा है elevation of boiling point of one molar KCl, ठीक है। तो वन मोल KCl की बात चल रही है इधर, और इज नियरली डबल, ये बोल रहा है डबल होता है किसका, वन मोल ऑफ शुगर, ठीक है। तो एक है तुम्हारा one mole of sugar, sugar को मैं मान ले रहा हूँ, मान लो ग्लूकोज है C two C six H twelve O six, ठीक है, ये होता है। जितने भी ओस पीछे लगा होता है, सुक्रोज, ग्लूकोज, फ्रक्टोज, ठीक है, जो भी होता है तुम्हारा, मतलब वो ही होता है शुगर, जहां जहां ओस लगा है मतलब वो शुगर है, ठीक है। तो चलो मैंने तुम्हें एक बात बताया था, इसने बोला है कि क्या एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट मतलब टीबी की बात कर रहा है ये, टीबी इज इक्वल टू क्या होता है तुम्हारा I into KB into molality, यही होता है, ठीक है। चलो ये बात हो गई। अब इसने कंसंट्रेशन सबका सेम कर दिया, अब ये बोल रहा है डबल क्यों होता है, तो ध्यान से सुनना, मैंने एक बात तुम्हें बताया था कि अगर मान लो KCl सॉल्यूशन के अंदर जा रहा है तो वो बनाएगा K plus plus Cl minus, ये बनाएगा। मतलब यहां पर इसका जो वॉन्ट हॉफ फैक्टर आएगा वो निकल के कितना आएगा तुम्हारा, टू आएगा। क्लियर है। और मैंने एक चीज हमेशा बताई थी तुम्हें कि शुगर हो या तुम्हारा यूरिया हो, ठीक है, जो भी हो, तुम्हारा शुगर हो या फिर यूरिया हो, उसका जो डिसोसिएशन कांस्टेंट है, मतलब जो अपना वॉन्ट हॉफ है उसको हम कितना लेते हैं, वन लेते हैं हमेशा, ठीक है। तो अगर मैं सारी वैल्यूज को सेम भी कर दूं, ठीक है, के बी जो है तुम्हारा केसीएल का, ठीक है, इज इक्वल टू मान लो मैंने के बी कर दिया तुम्हारा किसका, ग्लूकोज का, ठीक है, मतलब तुम्हारे शुगर का, बाकी का कंसंट्रेशन मैंने सेम कर दिया तो तुम्हारी वैल्यू क्या आएगी, ठीक है, टीबी वन मैं बोल रहा हूं इसके लिए, किसके लिए, केसीएल के लिए, ठीक है, टीबी इज इक्वल टू कितना आएगा तुम्हारा, देखो यहां पर आएगा टू, ये आएगा टू, ठीक है, और वहीं पे अगर मैं इसको टीबी टू देता हूं शुगर वाले को, ठीक है, तो वो कितना आएगा, वन अकेला आएगा। क्यों आएगा, देखो, क्योंकि यहां पर वन टू वन है, बाकी के सारे को मैंने क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया, तो फिर क्या जाएगा, वो कट जाएगा आपस में। अगर मान लो ये दोनों कंसंट्रेशन सेम है, केबी सेम है, तो आपस में कट जाएगा, क्या आएगा, तो टीबी इज इक्वल टू आएगा टू टीबी टू, ऐसा। क्लियर हो गया। मतलब मैंने क्या करा है, ध्यान से सुन लो, ठीक, मैंने इसको लिया टीबी वन, ठीक है, इसका वॉन्ट हॉफ कितना आएगा, टू इंटू, ये आएगा two into K B into molality, ये दोनों के दोनों मान लो सेम है, ठीक है। यहाँ पे बात करो तुम्हारे शुगर के लिए तो कितना आएगा, टीबी टू इसको मैं बोल रहा हूं, यह जाएगा तुम्हारा one into K B into M, और अगर मैंने इसको डिवाइड कर दिया TB one by TB two, ठीक है, TB one by TB two, तो कितना आएगा, TB one is equal to two upon one आएगा, बाकी के सारे सेम है तो वो क्या जाएंगे, कट जाएंगे आपस में ऐसे, ठीक है। तो वहीं पर तुम्हें सिर्फ इतना लिख के आना है, due to dissociation of KCl, ठीक है, इन एक्वस सॉल्यूशन या जो भी सॉल्यूशन है, the van't Hoff factor of KCl will be two, ठीक है, and for van't Hoff factor of sugar is one, ठीक है। तो देखो वन और टू इसमें ही तुम्हें डिफरेंस में आ गया, ठीक है, तभी ये क्या होता है, केसीएल का डबल होता है, क्या तुम्हारा एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट किससे, शुगर से। बस इतने लिख के आना है, आई की वैल्यू टू हो गई, डबल हो गया वो, क्लियर है, बस इतना ही तो करना था। देखो थर्टींथ क्वेश्चन क्या बोल रहा है तुम्हारा, तीन नंबर के लिए पूछा गया था ये वाला कि first order reaction is 50% completed in 40 minutes, ठीक है, 300 kelvin and in 20 minutes at 320 kelvin, ठीक है, calculate activation energy. Activation energy मतलब तुम्हें फिर से अरेनियस इक्वेशन लगने वाली है, ठीक है। तो चलो वहां पे उससे हमें निकालना पड़ेगा, हमारे पास दो टेम्परेचर है तो डायरेक्ट तुम्हारे दिमाग में सीधी एक इक्वेशन आनी चाहिए, ठीक है, ये अपन ने करी भी हुई है। तो चलो फर्स्ट ऑर्डर की बात हो रही है, 50% कंप्लीशन मतलब टी हाफ की बात चल रही है, ठीक है। यहां पर अब हमें पता है कि हमें जब भी वैल्यू चाहिए होगी तो इसकी चाहिए होगी लॉग, ठीक है, K two upon K one, K two upon K one is equal to क्या होता है तुम्हारा ई ए, upon R T, R T यही होता है। लॉग लगा है तो इंटू क्या करना पड़ेगा तुम्हें, 2.303 इसका इंटू करना पड़ेगा, ठीक है। ये टी बहुत सारे हैं तो यहाँ पे इसकी जगह पे अपन क्या लिखेंगे, one upon T one minus one upon T two, ठीक है। दो रिएक्शन के में अगर अगर अलग अलग टेम्परेचर होते हैं तो ये वाला एक्सप्रेशन बनता है, ठीक है, ये वाला पर नॉर्मल एक्सप्रेशन बनता है। क्लियर हो गया, ठीक, ये तुम्हारा एक्सप्रेशन बनेगा। तो चलो हमें पता है हमें यहाँ पे के की वैल्यू निकालनी है। के की वैल्यू कैसे निकालेंगे हम, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए टी हाफ बता दो, T one by two is equal to कितना होता है, zero point six nine three upon तुम्हारा क्या हो जाएगा, के हो जाएगा। के को इधर कर दो, टी हाफ को इधर कर दो, ठीक है। तो क्या बनेगा देखो यहाँ पे के वन की बात कर रहा हूं अभी मैं, K one for reaction one ये हो जाएगा तुम्हारा zero point six nine three upon T half कितना दिया है फोर्टी मिनट, तो मैंने फोर्टी रख दिया इधर, ठीक है। सेम चीज निकाल लो के टू के लिए, K two for reaction two zero point six nine three upon K two की कितनी वैल्यू दी है ट्वेंटी, तो बीस मिनट में हो रहा है इसका काम, ठीक। सारी वैल्यूज को यहाँ पे पुट कर लेते हैं अपन, ठीक है। यहाँ पे देखो के वन की वैल्यू यहाँ पे पुट करो, log log zero point six nine three upon K two की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी अपॉन zero point six nine three upon ये फोर्टी। क्लियर हो गया इतना, किसी को दिक्कत नहीं है ना। चलो यहाँ पे आगे आओ, ई ए की वैल्यू हमें निकालनी ही है, अपॉन यहाँ पे कितना रखूंगा, यहाँ पे गिवन है देखो eight point three one three, eight point three one four into ये किसमें है, जूल में है, तो जो भी तुम्हारे आएगा आंसर वो किसमें आएगा, जूल में आएगा, ठीक है। अब देखो two point three zero three upon one upon T one और अब अपॉन टी टू, डायरेक्ट पुट कर रहा हूं। टी वन कितना है तुम्हारा, देखो टी वन है तुम्हारा तीन सौ, टी टू कितना है यहाँ पे थ्री हंड्रेड ट्वेंटी, ठीक है। तो इसको जब मैं कैलकुलेट करूंगा ये आएगा T two minus T one, ठीक है। तो मैं ऐसे लिख रहा हूं थ्री ट्वेंटी माइनस थ्री हंड्रेड, सीधे डायरेक्ट एलसीएम ले लिया मैंने, अपॉन ये कितना आएगा three twenty into three hundred, direct ऐसे पुट करोगे तो ये आएगा, ठीक है। सारी वैल्यूज आ चुकी हैं, इसको इससे कैंसिल कर दो, इसको इससे कैंसिल कर दो, ये आएगा वन अपॉन, ये कितना आएगा देखो ये ऊपर जाएगा तो ये हो जाएगा लॉग टू, ये हो जाएगा लॉग टू, ठीक है। लॉग टू की वैल्यू तुम्हारे पास गिवन है देखो जीरो पॉइंट थ्री, डायरेक्ट वैल्यू को पुट करो ई ए और कैलकुलेट करो, ठीक है। ई ए कैलकुलेट करोगे तो ये आएगा तुम्हारा two seven seven six point three, कुछ ऐसा कुछ आएगा सेवन पॉइंट सिक्स थ्री, ठीक है, ऐसा कुछ आएगा तुम्हारा। जब ये आएगा तुम्हारा जूल मोल इनवर्स में, जूल मोल इनवर्स में, ठीक है, ठीक है, इतना कुछ आएगा तुम्हारा, यहाँ पे थ्री कुछ एट आएगा, ठीक है ना। चलो अब यहाँ पे कैलकुलेट करोगे, इसको किलो इनवर्स में लेके आओगे तो यहाँ पे क्या कर थाउजेंड से डिवाइड कर देना, डायरेक्ट आ जाएगा तुम्हारा, ठीक है। तो तीन पॉइंट घिसका दो, वन टू थ्री, तो जाएगा twenty seven point seven six K J mole inverse, ठीक है। तो ये तुम्हारी क्या आएगी एक्टिवेशन एनर्जी, ये तुम्हारा जाएगा एक्टिवेशन एनर्जी, खत्म, क्लियर।
ठीक है, कोई दिक्कत है यहाँ पे नहीं ना, डायरेक्ट अपन को सीधे सीधे वैल्यू पुट करनी है। मेन चीज क्या पता होना चाहिए था तुम्हें, ये ये पता नहीं होगा तो के नहीं निकाल सकते, और के नहीं निकाल सकते तो ई फिर आएगा ही नहीं, ठीक है। सिर्फ अपन टेम्परेचर से कुछ नहीं कर सकते। क्लियर हो गया? ऐसा करोगे तीन नंबर मिल जाएंगे, और अगर तुमने ये यूनिट छोड़ दी तो आधा नंबर कट जाएगा। क्लियर है? आगे चलते हैं। देखो अब है तुम्हारा सिक्सटीन्थ क्वेश्चन, वो क्या है, बोल रहा है तुम्हारा कि गिव रीजन, ये तुम्हें तीन चीजें दी हैं, इनके तुम्हें रीजन देने हैं, ठीक है। तो चलो देते हैं अपन। सबसे पहला देखते हैं कि E naught value for M N three plus बना रहा है एम एन टू प्लस, ठीक है। Couples in which more positive than that of F E three plus और एफ ई टू प्लस। तो मतलब इसने ये पूछा है कि एम एन थ्री प्लस ज्यादा पॉजिटिव क्यों है, कैसे तुम्हारे आयरन वाले से, ठीक है। तो अपन इसको डिफाइन करते हैं, ठीक है। देखो ये क्या है, M N three plus, M N three plus हम जानते हैं ये तुम्हारा क्या होता है, डी फोर, ठीक है, जो कि जाना चाहेगा हमेशा किसमें, एम एन टू प्लस में। क्यों जाना चाहेगा? क्योंकि ये होता है डी फाइव। हमको पता है डी में टोटल कितने शेल होते हैं, मतलब कितने इलेक्ट्रॉन जा सकते हैं, दस इलेक्ट्रॉन, ठीक है। हाफ फील्ड कितने जाएंगे, मतलब पांच इलेक्ट्रॉन जाएंगे। क्लियर है? तो यहां पर ये होता है अनस्टेबल, ये क्या होता है, अनस्टेबल, और ये होता है स्टेबल, ये होता है स्टेबल फॉर्म, ठीक है। तो हमेशा अनस्टेबल से वो किसी की जो भी चीज होगी वो स्टेबल फॉर्म में जाना चाहिए। अगर तुम अनस्टेबल हो, ठीक है, तो तुम चाहोगे ना कि भाई शांति से मिल जाए, मैं स्टेबल हो जाऊं, समझ रहे हो ना, वैसी चीज है, ठीक है। तो ये अपना एक इलेक्ट्रॉन को और क्या करेगा, वहां पे गेन करेगा और एम एन टू प्लस में बदल जाएगा, ठीक है, जिसके कारण, क्योंकि ये अनस्टेबल से स्टेबिलिटी के साइड जा रहा है, जिसके कारण इसकी जो वैल्यू है होती है वो मोर पॉजिटिव होती है, पॉजिटिव होती है। क्लियर है यहाँ पे, ठीक है। अब वहीं पर बात करो तुम्हारा, इनने किसकी बात करी, एफ ई थ्री प्लस की। एफ ई थ्री प्लस जो है वो हमेशा किस में फॉर्म में रहता है, वो डी फाइव फॉर्म में रहता है, वो जाना नहीं चाहेगा F E two plus form में, ठीक है। तो यहां पर ये हो रहा है अनस्टेबल क्योंकि ये डी फोर में हो रहा है, ठीक है। ये क्या कर रहा है, एक इलेक्ट्रॉन को और क्या करके, लूज करके, अभी ज्यादा पॉजिटिव है मतलब ऑक्सीडेशन नंबर ज्यादा है, मतलब ज्यादा इलेक्ट्रॉन उसने रखे हैं उसके पास, ठीक है। अगर एक इलेक्ट्रॉन और वो गेन कर लेगा तो टू प्लस में चला जाएगा, ठीक है। तो ये किस में चला जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन गेन करके डी सिक्स में चला जाएगा, ठीक है। यहां पर ये क्या हो जाएगा, अनस्टेबल हो जाएगा, ये हो जाएगा अनस्टेबल। और अगर अनस्टेबल हो गया, ठीक है, यहां से स्टेबिलिटी से, ठीक है, ये है स्टेबल, ये है स्टेबिलिटी, ये है अनस्टेबिलिटी, ठीक है। जैसे ही ये इस साइड जाएगा, ठीक है, तो इसकी जो वैल्यू है वो क्या हो जाएगी, लेस पॉजिटिव, वो क्या हो जाएगी, लेस पॉजिटिव। क्लियर हो गया, पॉजिटिव ज्यादा कैसे हो, नेगेटिव ज्यादा कैसे, ठीक है। मतलब कि जो भी चीज स्टेबिलिटी के साइड जाएगी वो मोर पॉजिटिव होगी, मतलब वो इजीली जा सकता है ना उस साइड, ठीक है, तो वो क्या हो जाएगा, मोर पॉजिटिव, ठीक। जिसको ज्यादा थोड़ा सा क्या रहेगा, थोड़ा सा एनर्जी ज्यादा लगेगी, मतलब उसको स्टेबिलिटी से अनस्टेबिलिटी पे जाना चाह रहा है, पहली बात तो वो जाना चाहेगा ही नहीं, जिसके कारण उसकी जो वैल्यू है, जो पॉजिटिव वैल्यू है, वो थोड़ी कम रहेगी, ठीक है, जिसको अपन को बोलेंगे कि लेस पॉजिटिव वैल्यू। क्लियर है इतना, ठीक है। चलो अब बी पार्ट देख लेते हैं अपन। देखो अब बी पार्ट क्या बोला तुम्हारा, iron has a higher enthalpy of atomization, ठीक है, देन कॉपर। तो सबसे पहले ये बात जान लो कि जितने ज्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रहेंगे, जितने ज्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रहेंगे enthalpy of enthalpy of atomization वो उतनी ज्यादा रहेगी, एटमाइजेशन उतनी ज्यादा रहेगी, ठीक है। तो ये बात जान लो सबसे पहले तो, ठीक, जितने ज्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन उतनी ज्यादा तुम्हारी क्या एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन, ठीक है, ये बात ध्यान रखने वाली है, ठीक। यहाँ पे क्या बोल रहा है, iron has a higher enthalpy of atomization than that of copper. तो तुम्हें आंसर तुरंत ही मिल गया, क्यों? क्योंकि यहाँ पे आयरन की अगर हम बात करें, इसके पास क्या होता है डी सिक्स, ठीक है, फोर एस टू, ऐसे ही कुछ होता है, ठीक है। यहाँ पर अगर अपन बात करें, ये होता है तुम्हारा डी सिक्स और ये होता है फोर एस टू, क्लियर हो गया यहाँ पे। अब यहाँ पे अगर आप बात करते हैं कॉपर की, तो ये होता है तुम्हारा डी टेन, ठीक है, और एस वन, ऐसे ही होते हैं इसके लास्ट वाला शेल, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं लास्ट वाले शेल की, तो हम देख रहे हैं इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन है, सिर्फ अनपेयर्ड एक ही इलेक्ट्रॉन है, एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं आयरन की, तो ये देखो ये तो पूरा फुल फिल है, लेकिन यहां पर देखो डी में जा सकते हैं दस इलेक्ट्रॉन, अभी जा रहे हैं चार, मतलब छह जा रहे हैं, मतलब कितने बच गए, चार अनपेयर्ड है, चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन इसके पास हैं अभी, ठीक है। तो यहां पर हम देख सकते हैं ये तुम्हारा थ्री होगा, ये भी थ्री डी टेन होगा, ये फोर एस वन होगा, ठीक है। अगर ये ऐसे तुम थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहा हो तो वो लिख दिया। चलो देखो यहां पर हम देख रहे हैं ये फोर ज्यादा है कि वन ज्यादा है, सर वन बड़ा है फोर से, बिल्कुल नहीं है, ठीक है। तो देखो यहां पर अगर हम बात करते हैं, इसको ही लिखो, ये रहा तुम्हारा कॉपर, ये रहा तुम्हारा आयरन, ठीक है। एटमाइजेशन के ऊपर लिखो तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आयरन ज्यादा हो जाएगा इंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन कॉपर से, क्योंकि इसके पास चार अनपेयर्ड है और इसके पास एक अनपेयर्ड है, एक क्या है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, one UP four UP. Clear हो गया इतना, ठीक है। तो सिंपल सी बात ये थी, इसने को बस ध्यान रखो, क्या ध्यान रखोगे, जितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ज्यादा उतनी ही ज्यादा एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन। और अगर एक चीज और लिखना है तो ऐसे लिख सकते हो, जितने ज्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन उतना ही ज्यादा strong metallic metallic bond, metallic bond, ठीक है, ऐसे भी लिख सकते हो, जितने ज्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन उतना ज्यादा तुम्हारी बॉन्डिंग किससे होगी, मेटेलिक बॉन्ड उतनी ज्यादा स्ट्रांग होगी। क्लियर है, ठीक है। अब देखो थर्ड पॉइंट क्या है तुम्हारा, थर्ड पॉइंट है तुम्हारा S C three plus is colourless in aqueous solution whereas T I three plus is coloured. Simple सी बात है, कलरलेस और कलर्स कब आता है, ठीक है। ये तुम्हारा क्या होगा, यहां पर कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं होगा, अनपेयर्ड डी इलेक्ट्रॉन नहीं होगा, और अगर अनपेयर्ड डी इलेक्ट्रॉन नहीं है, ठीक है, तो मतलब वो दूसरे ऑर्बिटल पे जंप नहीं कर सकता, और अगर जंप नहीं कर सकता, ठीक है, तो कलर कैसे दिखाता है कोई इलेक्ट्रॉन, ठीक है। मान लो ये तुम्हारा इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, ये जंप करेगा इस साइड कुछ एनर्जी को लेके, ठीक। अब जब वो इलेक्ट्रॉन अपनी एनर्जी को लूज करते आएगा सराउंडिंग में, ठीक है, तो जो एनर्जी लूज होगी वो in the form of colour होती है, in the form of colour होती है, तब हमें दिखता है कि उसके अंदर कुछ कलर प्रेजेंट है। क्लियर हो गया इतना, ठीक है। तो मैं ये बताना चाह रहा हूं इसके पास कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं होगा अनपेयर्ड, जिसके कारण ना वो जंप कर पाएगा, ना वो जब वापस आएगा तो वो एनर्जी को लूज करके आएगा, है ना। तो फिर यहां पर अपन सिंपल सा चीज लिखेंगे कि एस सी थ्री प्लस के पास कोई भी कलर, कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, इसलिए वो कलरलेस होता है। वहीं पर टी आई थ्री प्लस के पास क्या होते हैं, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं, जिसके कारण वो कलर होता है, वो पर्पल कलर शो करता है, पर्पल कलर शो करता है। क्लियर? तो ये तुम्हारे पूरा आंसर हो गया, है ना। तो तुम्हें ऐसे आंसर मिल जाएगा। अब आगे चलते हैं, देखो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन्थ में क्या है। अब identify the chiral molecule in the following pair, ठीक है। इसमें से तुम्हें बताना कायरल कौन सा। कायरल का मतलब क्या होता है तुम्हारा कि भाई वो वाला कंपाउंड, ठीक है, या फिर वो वाला कार्बन जिसके ऊपर जिसके ऊपर चार अलग अलग ग्रुप जुड़े हों, मतलब उसकी चार वैलेंसी से ही अलग अलग ग्रुप जुड़े हों, तो तुम उसको क्या बोलते हो, उसको हम बोलते हैं कायरल, ठीक है। शो किससे करते हैं, ऐसा, इससे, स्टार से, ठीक है, ऐसे शो करते हैं। चलो अब देखो यहां पर क्या क्या दिखवाना है तुम्हारे पास, तो ध्यान से देखो, ये वाला ग्रुप है सी एच थ्री, ठीक है, ये पूरी की पूरी एक चेन है, इसके ऊपर एक जुड़ा होगा एच, यहां पर ओ एच है और ये पूरी चेन है, ठीक है, ऐसा, ठीक। यहां पर देखो तुम्हें पूरा दिख ही रहा है कि ये वाला कंपाउंड और ये वाला कंपाउंड, इसकी दो वैलेंसी सेम है, ठीक है, दो वैलेंसी सेम है तो ये कायरल तो हो नहीं सकता। अब यहाँ पे कैसे होगा उसको मैं एक बार लिख के बता दे रहा हूँ। देखो कितने कार्बन है, सी एच यहाँ पे ग्रुप है, तो ध्यान से देखो कैसे लिखूंगा मैं, सी एच, ठीक है, दो बार जुड़े हुए हैं सी एच थ्री, तो सी एच थ्री, ठीक है, दो बार जुड़े हैं तो ऐसे लिखूंगा मैं। ये वाले कार्बन से जुड़ा है, इसके ऊपर एक एच है, इसके ऊपर एक सी एच थ्री इधर है और यहाँ पर ओ एच है, ठीक है। तो तुम खुद ही देख सकते हो कि चार ही वैलेंसी से अलग अलग ग्रुप जुड़े हुए हैं, तो इसको मैं बोलूंगा कायरल कंपाउंड। तो सिर्फ तुम्हें करना है ए वाला या फिर वन वाला तुम्हारा क्या है, कायरल है, इस कंपाउंड का नाम लिख के आ जाओगे, एक नंबर तुम्हें वहां पे मिल जाएगा, ठीक है। अब बाकी के दो नंबर के लिए तुम्हें देखना पड़ेगा बी वाला। बी क्या है, write the structure of the product when chlorobenzene is treated with methyl chloride, ठीक है, in the presence of sodium metal. देखो देखो, in the presence of sodium metal and dry ether, ठीक है, ये रिएक्शन हो गई तुम्हारी वुड्स रिएक्शन। कौन सी, वुड्स रिएक्शन, याद आ गई कि नहीं आई, ठीक है। तो रिएक्शन में क्या होगा, दिल बहुत अच्छे से देखो, यहाँ पे क्या है, क्लोरोबेंजीन है, ठीक है, यहाँ पे देखो ऐसा है, ये रहा तुम्हारा क्लोरोबेंजीन, ठीक, क्लोरोबेंजीन प्लस सोडियम लिख रहा हूं यहाँ पे, और किसके साथ करा रहा है वो, मिथाइल क्लोराइड, तो Cl और एक सी एच थ्री ऐसा प्रेजेंट होगा, ठीक है। यहां पर इसको दो ले लो इस और इनको हटा दो NaCl, ठीक है, किसकी प्रेजेंस में है ये, ड्राई ईथर की प्रेजेंस में, ड्राई ईथर, ठीक है। तो देखो प्रोडक्ट क्या बन जाएगा तुम्हारा, ध्यान से देखो, ये बेंजीन, ये सी एच थ्री सिर्फ बचा है, ठीक है, आपस में जोड़ दो उनको, तो यहाँ पे बन जाएगा तुम्हारा टोलुइन इज द प्रोडक्ट, ठीक है, क्या बनेगा, टोलुइन।
कैसा दिखता है टोलुइन? बेंजीन के ऊपर सी एच थ्री, कैसा? ऐसा, बेंजीन के ऊपर सी एच थ्री को ही हम कहते हैं क्या? टोलुइन। ऐसा बन जाएगा तुम्हारा। क्या दिक्कत है? हो गया ना आंसर। चलो अब यहाँ पे तुम्हारे दो नंबर तो मिल गए। अब तीन नंबर के लिए सी वाला पार्ट देखेंगे हम। Write the structure of alkene formed by dehydrohalogenation of one bromo, ठीक है, one methyl cyclohexane and alcoholic KH के साथ करा रहे हो जब, ठीक है, विथ अल्कोहलिक KOH के साथ हो रहा है, ठीक है। तो इसको मैं हटा रहा हूं, ध्यान से देखना आप, ठीक है। उसको देखो कि यहाँ पे किसके साथ करा रहा है तुमने, जब डिहाइड्रोहेलोजनेशन हो किस करा है, one bromo one methyl cyclohexane, ठीक है। तो हेक्सेन बना लो साइक्लो वाला, ठीक है। तो ये तुम्हारा साइकिल बन गई, ये छह है तो हेक्सेन बोल देंगे इसको, ठीक। यहाँ पर अब बोल, बोल रहा है एक पे ब्रोमो है तो यहाँ पे ब्रोमीन ले ले रहा हूं मैं, और एक पे ही तुम्हारा क्या है, देखो मिथाइल ग्रुप है, ठीक है, वन पे ही तुम्हारा मिथाइल ग्रुप है, तो इसको मैं बोलूंगा one bromo one methyl cyclohexane, ठीक। अब इसने बोला है अल्कोहलिक KOH, अल्कोहलिक KOH मैं हर जगह बोला हूं कि पानी पियोगे तो सामने वाले को सब्स्टिट्यूट कर सकते हो, ठीक है, अल्कोहल पियोगे तो एलिमिनेट हो जाओगे, तो अल्कोहलिक KOH क्या कराता है, एलिमिनेशन, ठीक है, और उसी को हम क्या बोलते हैं, डीहाइड्रोहेलोजनेशन, ठीक है। मतलब क्या निकल रहा है, डीहाइड्रो मतलब एक तुम्हारा निकल रहा है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, और एक तुम्हारा निकल रहा है क्या, हेलोजन, एक निकल रहा है तुम्हारा हेलोजन, क्लियर है। हाइड्रोजन निकलेगा कहां से, अल्फा पोजीशन से, ठीक है। तो अल्फा कार्बन वाला जो रहेगा वो क्या देगा तुम्हें, हाइड्रोजन देगा, ठीक है। इतना क्लियर हो गया। तो देखो यहां पर ये तुम्हारा फंक्शनल ग्रुप है, इससे डायरेक्टली अटैच कार्बन ये वाला और ये वाला और एक ये वाला, ये कौन से होंगे, अल्फा, ये होंगे तुम्हारे अल्फा कार्बन होंगे, ये अल्फा कार्बन की नहीं होंगे, होंगे ना, फंक्शनल ग्रुप वाले कार्बन से जोड़े। क्लियर हो गया। तो अब तुम हाइड्रोजन निकाल कहां कहां से सकते हो, अल्फा अल्फा कार्बन से निकाल दो, ठीक है। तो एक हाइड्रोजन मैं यहां से निकाल दूंगा और एक Br यहां से निकाल दूंगा, क्या आ जाएगा देखो यहाँ पे, ये तुम्हारा ब्रोमीन, ठीक है, ये ब्रोमीन और ये H, दोनों को निकाल दिया तो डबल बॉन्ड आ गया ऐसा CH3, क्लियर, ठीक। देखो अब है तुम्हारा एटीन्थ क्वेश्चन, क्या बोल रहा है कि A B C are three non cyclic isomer of carbonyl compound, ठीक है। एबीसी क्या है तुम्हारे, नॉन साइक्लिक, मतलब साइकिल फॉर्म में नहीं है वो, मतलब साइक्लिक स्ट्रक्चर नहीं, क्लोज स्ट्रक्चर नहीं है, ठीक है। कार्बोनाइल कंपाउंड है with molecular formula C four H eight O, ठीक है। तो इसको मैं डायरेक्टली तो मैं ऐसे लिख देता हूं C four H eight O, ठीक है। Isomer A and C give positive Tollens test, ठीक है। तो सबसे पहले मैं लिख रहा हूं ए और सी तुम्हारा क्या दे रहा है, टॉलेंस रिएजेंट टेस्ट दे रहा है, ठीक है, टॉलेंस टेस्ट दे रहा है, ठीक है। तो मैं इसको लिख रहा हूं टॉलेंस रिएजेंट टेस्ट ये देता है, ये भी देता है टॉलेंस रिएजेंट टेस्ट ये देगा, क्लियर हो गया। Whereas isomer B does not give Tollens test, ठीक है। तो बी नहीं दे रहा है टॉलेंस, बी नहीं दे रहा है टॉलेंस रिएजेंट टेस्ट, मतलब टॉलेंस का मतलब क्या होता है कि वो ऑक्सीडाइज ही नहीं होगा, ठीक है। और अगर टॉलेंस दे रहा है तो ये क्या हो जाएगा, एल्डिहाइड हो जाएगा, क्योंकि कीटोन नहीं देता, एल्डिहाइड हो जाएगा, ये भी क्या हो जाएगा, एल्डिहाइड हो जाएगा, ठीक है। अब इसका नहीं पता कि ये क्या है, ठीक है, तो इसके बारे में अपन देख लेते हैं। But gives positive iodoform test, लेकिन आइडोफॉर्म टेस्ट दे रहा है तो आइडोफॉर्म के लिए सबसे पहले कंडीशन होनी चाहिए कि वहां पर टर्मिनल पर सी एच थ्री ग्रुप होना चाहिए और सारे के सारे कार्बोनाइल हैं तो ऐसा ग्रुप प्रेजेंट होगा, ठीक है। तो क्या हो गया तुम्हारा, ये बन गया, ये एक कंपाउंड तुम्हारा बन रहा है धीरे धीरे, ठीक है। अब उसके बाद isomer A and B on reduction with Z N H G concentrated H two S O four give same product D, ठीक है। अब अगर यहां पर मैं कर रहा हूं ए और बी की बात, ठीक है, यहां पर ए एंड बी दोनों के दोनों रिड्यूस होके, मतलब इसको मैं बोलूंगा Z N H G concentrated H C L, मतलब किसकी बात हो रही है, दोनों के दोनों दे रहे हैं क्लेमेंसन, क्लेमेंसन रिडक्शन रिएक्शन दे रहे हैं, ठीक है, क्लेमेंसन रिएक्शन दे रहे हैं और क्या बना रहे हैं, ये डी बना रहे हैं, डी बना रहे हैं। अब उसने क्या बोला है कि write the structure of A B C D, सारे के स्ट्रक्चर के नाम बताना, ठीक है। तो सबसे पहले अपन देखते हैं जो हमें थोड़ा सा एक क्लू दे रहा था बी वाला, ठीक है, बी दे रहा है आई तुम्हारा कौन सा आइडोफॉर्म, तो उसको हमें पता है टर्मिनल पे क्या होगा, सी एच थ्री होगा और सी डबल बॉन्ड ओ तो होगा ही होगा, ठीक, बाकी के बचे दो, तो सी एच थ्री, ये C H two, C H three ऐसा हो जाएगा, ठीक है। तो ये होगा तुम्हारा कौन सा प्रोडक्ट, बी वाला, ये होगा तुम्हारा बी। क्लियर है, समझ में आ गया, ये बी हो जाएगा क्योंकि चार कार्बन है तो डायरेक्ट अब ऐसे ही बन सकता है, और कैसे ही बनाओगे तुम, ठीक है ना। तो तुम्हारे चार कार्बन के ये हो गए, ठीक, तो ये होगा तुम्हारा बी, जो कि तुम्हारा टॉलेंस नहीं देगा क्योंकि कीटोन नहीं देता, ऑक्सीडाइज नहीं होता, ठीक है, समझ में आ गया इतना। चलो अब देखो आगे आओ, आगे क्या बोल रहा है तुम्हारा, आगे बोल रहा है कि अब ए और बी तुम्हारा कौन, ए और सी, ठीक, ए और सी तुम्हारा क्या है, एल्डिहाइड है। अब कौन से एल्डिहाइड है उनकी बात करनी है। ए और सी तुम्हारे एल्डिहाइड है और ए और बी साथ में क्लेमेंसन टेस्ट दे रहा है, ठीक है ना। तो देखो इसको रिड्यूस करूंगा अगर मैं, ठीक है, इसको अगर मैं रिड्यूस करूंगा तो डी बनेगा, ठीक है, और अगर इसको सी की बात हो गई, सी इतना ही प्रेजेंट है, ठीक है, दोनों के दोनों सेम टॉलेंस रिएजेंट टेस्ट दे रहे हैं, तो मतलब दोनों एल्डिहाइड ही हैं, दोनों एल्डिहाइड ही हैं। तो ये होगा तुम्हारा, अगर मैं यहाँ पे इसको रिड्यूस करता हूं कि सी एच थ्री, ठीक है, दोनों एल्डिहाइड ही हैं, C H two, C H two, यहां पर सी डबल बॉन्ड ओ, ये एच, ये तभी रिएजेंट देगा, तभी रिएक्शन देगा टॉलेंस रिएजेंट। अब अगर ए को मैं, ये तुम्हारा, इसको मैं ए बोल रहा हूं, ए ही होगा ये, ठीक है, जब इसको मैं रिड्यूस करता हूं, मतलब वही Z N H G H C L के साथ, एच सी एल के साथ, तब क्या बनेगा यहाँ पे C H three C H two C H two, ये सी एच थ्री ऐसा बनेगा, ठीक है, ये बनेगा तुम्हारा डी प्रोडक्ट।
वहीं पे अब बोल रहा है कि तुम्हारा बी भी जो रिड्यूस हो रहा है तो उसका क्या होगा, जो बी रिड्यूस हो रहा है वो भी तो एल्डिहाइड ही होगा ना, जब ये तुम्हें सेम मिलेगा, ठीक है। तो अब क्या कौन सा वाला एल्डिहाइड वो हो सकता है, ठीक है। तो ध्यान दो यहाँ पे सेम ही प्रोडक्ट मिल रहे वाला है, मतलब एक तुम्हारा एक ही पॉसिबिलिटी बची अब कि क्या बन सकता है, C is equal to हो सकता है तुम्हारा सी एच थ्री, ये सी एच यहां पर जुड़ा हो सी एच थ्री, ठीक है, ये सी एच टू और ये यहाँ पे कितना है एक दो तीन चार, तो यहाँ पे हो जाएगा डबल बॉन्ड ओ और ये एच, खत्म, ये होगा तुम्हारा, ठीक है। यहाँ पे एल्डिहाइड ग्रुप होगा, यहाँ पे क्या होगा एच ऐसा, ठीक है। तो ये होगा तुम्हारा सी, ठीक है, ए हो गया, बी तुम्हारा प्रेजेंट था, सी और तुम्हारा ये डी हो गया, ठीक है। प्रोडक्ट लिख लेते हैं कौन कौन से, ध्यान देना प्रोडक्ट कौन कौन से हैं। ए इज इक्वल टू तुम्हारा क्या होगा, normal chain, C H three, C H two, ठीक है, सी एच टू और सी एच ओ। एल्डिहाइड कैसे लेके आए, क्योंकि भाई वो टॉलेंस रिएजेंट दे रहा है तो हम समझ गए एल्डिहाइड है, ठीक है। वहीं पे बी की बात कर लो, बी ने बोला आयोडोफॉर्म टेस्ट देगा, तो मतलब टर्मिनल पे क्या होगा तुम्हारा सी एच थ्री होना ही होना है और सी डबल बॉन्ड ओ से जुड़ा ही होगा, हमने गैस कर लिया, फिर क्या होगा सी एच टू और सी एच थ्री ही बचा, ऐसे ही बन सकता है, आइसोमर है ना एक दूसरे के, क्लियर है। अब देखो सी तुम्हारा क्या हो सकता है, सी तुम्हारा क्या बोल रहा था कि दोनों के दोनों टॉलेंस रिएजेंट दे रहे हैं, ठीक है। तो इसका एक आइसोमर बना लो, क्या बनाओगे ऐसे सी एच थ्री सी, यहां पर एक सी एच थ्री होगा, ये एक एच और यहां पर सी डबल बॉन्ड हो, ये एक एच, तो एक आइसोमर ये हो गया। अब डी क्या बन रहा है, डी को हमें पता है ये रिडक्शन करके बना रहे हैं किसका, ए या सी का रिडक्शन करोगे तो एक तुम्हारा बनाएगा alkane direct three S C S three C H two C H two C H three, direct alkene बन जाएगा, ठीक है। पॉसिबिलिटी यही है, समझ में आ गया इतना, ठीक है। क्या क्या हुआ ध्यान से समझ लिया अपन ने, ठीक है। चलो अब देखो क्या बोल रहा है, तो ए तुम्हारे सारे स्ट्रक्चर लिख दिए, बी का क्या है, out of A B and C, ठीक है, ए बी एंड सी, ठीक है, which one is the least reactive towards H C N, ठीक है, एडिशन ऑफ एच सी एन करोगे तो लीस्ट रिएक्टिव मतलब सी एन आने वाला है तुम्हारा, ठीक है, और एच प्लस। तो जहां पर हिंड्रेंस ज्यादा होगी, जहां पर हिंड्रेंस ज्यादा होगी वहां पे क्या होगा, लीस्ट रिएक्टिव होगा। और हमको अच्छे से पता है, क्या पता है कि एल्डिहाइड, एल्डिहाइड और तुम्हारा कीटोन में से, कीटोन में ज्यादा हिंड्रेंस होती है, ठीक है। ये किसकी बात हो रही है, यहां पे हिंड्रेंस की बात हो रही है, हिंड्रेंस होती है किसमें ज्यादा, कीटोन में। तो रिएक्टिव कौन सा ज्यादा हो जाएगा बताओ, अगर हिंड्रेंस कीटोन में ज्यादा है तो एल्डिहाइड क्या हो जाएगा, एल्डिहाइड हो जाएगा रिएक्टिव, एल्डिहाइड हो जाएगा कौन सा तुम्हारा रिएक्टिव, ठीक है। तो ये हो जाएगा रिएक्टिव, ठीक है, ये हो जाएगा रिएक्टिव। तो लीस्ट रिएक्टिव कौन सा होगा, कीटोन। तो जो भी तुम्हें ग्रुप दिख रहा है कीटोन, डायरेक्ट टिक करो, आ जाओ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या है, ये एल्डिहाइड है, ये भी एल्डिहाइड है, तो लीस्ट रिएक्टिव कौन सा होगा, ये वाला, ठीक है। तो बी होगा तुम्हारा कौन सा, लीस्ट रिएक्टिव। तो इसका आंसर क्या होगा तुम्हारा, B. B will be the, B is the least reactive towards HCN, ठीक है, समझ गए, खत्म हो गया ये वाला, ठीक है। तो बस तुम्हें ध्यान बस ये देखना था कि कौन सा कौन नहीं दे रहा है, ठीक है। टॉलेंस दे रहा है मतलब एल्डिहाइड होगा, टॉलेंस क्या होता है, डिस्टिंग्विश करता है ना, एल्डिहाइड और कीटोन हुआ है, तो कीटोन नहीं देता है क्योंकि ऑक्सीडाइज नहीं होता है। कीटोन तुम्हारा एल्डिहाइड होता है, किसमें हो जाता है, कार्बोक्सिलिक एसिड में, ठीक है। तो हमें पता है ए और सी सिर्फ क्या हो सकते थे, कीटोन हो सकते थे, और हम सबको पता है ये पूरे के पूरे क्या है, आइसोमर है। क्लियर है। चलो उसके बाद बोल रहा है आइडोफॉर्म, इसने बोला आइडोफॉर्म, आइडोफॉर्म जैसे ही बोल दिया तो हम समझ गए कि टर्मिनल पे क्या होगा, सी एच थ्री होगा और सी डबल बॉन्ड ऐसे ग्रुप प्रेजेंट होगा। उसके बाद A and B on reduction Z N H G S C L, हमें पता है ए और बी अगर रिडक्शन करोगे तुम, ठीक, जिसमें से तुम्हारा कौन सा वाला है, देखो ए और बी दोनों के दोनों क्या है, एल्डिहाइड ही है, ठीक है, दोनों के दोनों क्या है, एल्डिहाइड ही है। जब जैसे ही इनको रिडक्शन करोगे तो तुम्हारा क्या बन जाएगा, तुम्हारा बन जाएगा ये वाला Z N H G C L, तुम्हारा जो है क्लेमेंसन है, ये कार्बोनिल कंपाउंड को, क्लेमेंसन में होता क्या है, जो भी कार्बोनाइल कंपाउंड होते हैं, कार्बोनाइल कंपाउंड जो भी होते हैं उनको वो डायरेक्ट किस में बदल देता है, अल्केन में बदल देता है। डायरेक्ट किस में बदल देता है वो, अल्कीन में बदल देता है, ठीक है। इतना क्लियर हो गया सबको, ठीक। तो इसको रिड्यूस करेगा वो, ठीक है, इसको रिड्यूस करेगा वो, इसको, ठीक है, किसको, इसको, और एक इसको डबल बॉन्ड ओ को, इसको क्लेमेंसन। क्लियर हो गया, ठीक है। अगर पिछले में मैंने अगर इसको रिड्यूस किया है तो वैसा नहीं होगा, इसको रिडक्शन होगा वो। क्लियर है ना, ठीक है, यही बताना था। चलो अब आगे चलते हैं। देखो अब है तुम्हारा कौन सा नाइनटीन्थ क्वेश्चन 2018, 3 नंबर में पूछा गया, बहुत इजी क्वेश्चन है। देखो मैं बताता हूं, अब देखो यहाँ पर पहला रिएक्शन क्या है तुम्हारा, ये तुम्हारा प्रोडक्ट है, ठीक है। अब मैं दो तीन चीजें लिखा रहा हूं, पहले से समझ लो, ठीक है। इसकी रिएक्शन हो रही है, मैं डायरेक्ट प्रोडक्ट लिख रहा हूं, क्या होगा देखो, ये जब भी NaBH4 की बात हो, जब भी NaBH4 आए, ये किसको रिड्यूस करता है, रिड्यूस किसको करता है, सिर्फ कार्बोनाइल ग्रुप को, कार्बोनाइल ग्रुप को ही करता है, ये ध्यान रखना है बात, सिर्फ कार्बोनाइल ग्रुप को टच करेगा और किसी को भी टच नहीं करेगा, ठीक है। तो यहां पर ध्यान दो, कार्बोनाइल ग्रुप कौन सा है, एक सर ये वाला है और एक ये वाला है। ऐसे देख रहे हो तो बहुत गलत देख रहे हो, जान मुझ के लिखा जाता है ऐसा, क्यों बेटा, ये देखो क्या लिखा है, सी डबल बॉन्ड ओ, और चिपका के लिख दिया ओ, जिसमें तुमको दिखे ना, ठीक है। तो ये कार्बोनिल ग्रुप तो है ही नहीं, तो ये इसको रिड्यूस करेगा क्या, नहीं करेगा, किसको करेगा, इसको करेगा। तो क्या बना देगा वो, अल्केन बना देगा, ठीक है। तो डायरेक्ट इसको अल्केन नहीं बनाएगा, ये कीटोन है ना, ठीक है। तो क्या कर देगा, इसको OH में बदल देगा ऐसा, ठीक है। देखो ये बनाया इसने क्या, O, इसको रिड्यूस किया OH में, डायरेक्ट पूरा कंपाउंड जोड़ दो CH2, इसको मत टच करना कृपया करके, O, इसको मैं अलग लिख दे रहा हूं CH3 ऐसा, ठीक है, ये कंपाउंड बनेगा। ठीक है, क्या बोला मैंने, कार्बोनिल कंपाउंड को टच करता है सिर्फ NaBH4। ठीक है, समझ में आ गया। अब आगे आ जाओ, अब यहां पर क्या हो रहा है, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं H3O plus, acidic medium में वाटर है। अब क्या होता है, ध्यान से सुनना, ये जो अल्कीन है, ठीक है, ये जो अल्कीन है ये इसके ऊपर क्या करेगी, रिएक्शन कराएगी, इसके ऊपर अटैक करेगी। जैसे ही अटैक करेगी तो क्या होगा, ध्यान से देखना अब यहाँ पे, ठीक है, मैकेनिज्म से समझा रहा हूं, ऐसा बनेगा, ठीक है, यहाँ पे गोला बना दिया सिर्फ इसका, क्योंकि मतलब नहीं है, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, सी एच, ये आ जाएगा plus single bond C H three, क्योंकि इस वाले कार्बन ने इसको H को मारा, अटैक किया, ठीक है, H plus इसके ऊपर आ गया, हो गया सी एच थ्री। अब वाटर जी आएंगे, वाटर आएंगे अपना OH माइनस लेके, तो OH माइनस अटैक कर देगा इसके ऊपर, तो क्या बनेगा, ध्यान से देखो, ये तुम्हारा बेंजीन, ठीक है, ये रहा बेंजीन, ये सी एच, यहां पर एक OH और ये सी एच थ्री, खत्म, ऐसा, ठीक है। तो यहां पे क्या होगा, अल्कीन ने, अल्कीन ने अटैक किया किसके ऊपर, H plus के ऊपर, वापस फिर OH देगा तुम्हारा वाटर, तो ऐसा बन जाएगा। क्लियर हो गया। अब यहाँ पे जाओ, अब यहाँ पर तुम्हारा ऐसा ग्रुप दिया हुआ है जिसको मैं थोड़े दूर दूर लिखना चाहता हूं, जिसमें तुम्हें समझा पाऊं, ठीक है। ये तुम्हारा कंपाउंड है, है ना, ये तुम्हारा O है, यहाँ पर सी टू एच फाइव है, प्लस रिएक्शन हो रही है H और I के साथ। देखो बॉन्ड टूटेंगे, ध्यान देखना कौन से टूटेंगे, ठीक है। तो सुनो, अगर मैं क्या करता हूं, अगर मैंने ये वाला बॉन्ड तोड़ा, ठीक है, अगर मैंने ये वाला बॉन्ड तोड़ा तो इस वाले बेंजीन के ऊपर आ जाएगा प्लस चार्ज। कैसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा, देखो ऐसा दिखेगा ये, ठीक, ये दिखेगा ऐसा। और मैं जानता हूं कि अगर बेंजीन के ऊपर डायरेक्ट प्लस चार्ज है तो ये क्या हो जाएगा, अनस्टेबल, ये हो जाएगा अनस्टेबल, ठीक है। तो मतलब मैं ये वाला बॉन्ड नहीं तोड़ सकता, ठीक है, ये वाला बॉन्ड नहीं तोड़ सकता। लेकिन अगर मैं अब क्या कर रहा हूं, इसको ना तोड़ के अब मैं किसको तोड़ रहा हूं, मैं इसको तोड़ रहा हूं, ऐसे इसको तोड़ रहा हूं, और अब इसको मैं दे दूं H और इसको दे दूं I, ऐसे दे सकता हूं, ठीक है। इसको मैं दे दूं H, इसको मैं दे दूं I। H क्यों दिया सर, H बेटा होता है प्लस, ये होता है नेगेटिव, ठीक है, यहां पे इसलिए मैंने दे दिया, समझ में आ गया। तो अब मैं क्या कर रहा हूं, अगर इसको कार्बोकैटायन बना रहा हूं तो ये स्टेबल होगा। कैसे बनेगा स्ट्रक्चर, देखो ये बन जाएगा तुम्हारा फिनॉल ऐसा, ये बनेगा तुम्हारा OH, और साथ ही साथ ये बनाएगा कौन सा तुम्हारा सी टू एच फाइव आई, जिसको मैं ऐसे लिख सकता हूं, देखो C H three C H two ये आई, ऐसा। क्यों? क्योंकि एज कंपेयर टू this वाला कार्बोकैटायन, ये वाला कार्बोकैटायन ज्यादा स्टेबल था, क्योंकि यहां पे इन के ऊपर डायरेक्ट प्लस है, लेकिन यहां पे नहीं है। क्लियर है? ठीक है, यहाँ पे आई ग्रुप जुड़ गया, खींच लेगा अपने साइड, ये प्लस चार्ज है तो वो उसको स्टेबल वैसे ही कर सकता है। समझ में आ गया? तो वैसे समझ सकते हो। क्लियर है? क्योंकि ये अनस्टेबल है इसलिए अपन ने वैसे बनाया। अब डायरेक्ट कंपाउंड लिखना है तो वो लिख लेते हैं अपन एक बार, तो ध्यान से देखते चलो। ठीक, इसका क्या बना था? इसका बना था OH, ठीक है, कौन सा वाला रिड्यूस हुआ था? ये वाला, ठीक है, यहाँ पे डबल बॉन्ड नहीं है, ध्यान रखना इस बात को। ठीक, यहाँ पर बन जाएगा OH, ठीक है, ये पूरा का पूरा कंपाउंड जोड़ दो, C H two C double bond O, ये ओ सी एच थ्री, तो ये तुम्हारा एक आंसर।
ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्या बनेगा तुम्हारा, ये देखो ये तुम्हारा बेंजीन है, मगर यहाँ पर अब डबल बॉन्ड लगाएंगे हम, ठीक है, सी एच ओ एच, यहाँ पर double bond, single bond C H three, ठीक है, यहाँ पे सिंगल बॉन्ड आएगा, ठीक। यहाँ पे क्या बनेगा तुम्हारा, ये बनेगा फिनॉल, ये बनेगा तुम्हारा फिनॉल ओ एच प्लस यहाँ पे बन जाएगा तुम्हारा सी टू एच फाइव आई, ऐसा। रीजन लिखना चाहो तो ये लिख लो कि N A B H four, N A B H four क्या लिखोगे, reduce, reduce only carbonyl group, carbonyl group, और किसी को वो टच नहीं करता, ठीक है, टच नहीं करता, वो लिख लेना अपने हिसाब से, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, अल्कीन ने अटैक किया, अल्कीन अटैक करती है किस पे, H प्लस पे, और बाकी का तुम्हारा फिर OH जो दे देगा कौन, वाटर, OH बाय वाटर, ऐसे लिख लेना, ठीक है। यहां पर क्या है, यहां पे हो जाएगा अनस्टेबिलिटी, अनस्टेबिलिटी ऑफ तुम्हारा क्या है, इसको मैं क्या लिख सकता हूं, फिनाइल के ऊपर प्लस था तो फिनाइल कार्बोकैटायन लिख लो, ठीक है, या फिर बेंजीन कार्बोकैटायन, बेंजीन कैटायन, ठीक है, जिसके कारण तुम्हारा क्या बन गया, H यहाँ पे और I वहां पे जुड़ गया, क्लियर है। तो ऐसे करोगे तो तुम्हारे तीन नंबर समझ में आ, सीधे सीधे क्लियर हो जाएंगे, समझ में आ गया।